यह है हमारा हिंदी व्याकरण का दूसरा अध्याय। पहला अध्याय हमारा भाषा था, जो भास धातु से बना हुआ था, और उसके लिए हम दो बुक का यूज़ किए थे, एक क्राउन पब्लिकेशन का और दूसरा बुक जो था वो था हमारा लूसेंट का बुक का क्वेश्चन आंसर उसमें डाला हुआ है। तो यहाँ पर बात रहा कि बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर कौन बुक से पढ़ा रहे हैं, सर कौन बुक से पढ़ा रहे हैं। तो भैया हम कोनो बुक से पढ़ाएं उससे आपको क्या लेना देना है, बस आप इतना जानिए कि आपको जो भी बुक पकड़ना है वो एकदम सही होना चाहिए। अगर गलत है तो उसमें सुधार करने का ताकत होना चाहिए, तभी वो बुक को आप पढ़िए। काहे तो आप मेरा वीडियो देख सकते हैं, उसमें जो गलती उसको हम सुधार किए हैं। अभी जो आपको हम लिपि पढ़ाने जा रहे हैं इसमें भी हम सुधार करेंगे। जो लिपि आपको पढ़ाने जा रहे हैं ना इसमें भी हम सुधार करेंगे, इसमें भी बहुत सारा चीज़ गलत दिया हुआ है। बुक कोई भी हो, बुक कोई भी हो, उससे फर्क नहीं पड़ता है। लूसेंट का हो, क्राउन का हो, शिवांगन का हो, कोई भी हो, भारती भवन का हो, कोई प्रकाशन का हो, मतलब ही नहीं है। हिंदी व्याकरण जो है बहुत विस्तारित है और बहुत विस्तृत है, बहुत विस्तृत है। इसमें एक से एक लेखक पड़े हुए हैं, आप जिनका बुक उठा लीजिए। हम तो दृष्टि का बुक भी फॉलो करवाएंगे, ये तो भाषा है और लिपि है इसीलिए ना। आगे चलिए, उसमें जब चैप्टर वाइज आइएगा तो उसमें आपको बहुत सारा बुक का आपको पीडीएफ मिलेगा, बुक का आपको पीडीएफ मिलेगा। कितना किताब खरीदेंगे, मेरे पीछे लगने से कोई फायदा नहीं। बात रहा कि आप सही पढ़ पा रहे हैं कि नहीं। काहे भाषा में जाके देखिए, हम सुधार करवाएं, वीडियो देख लीजिए, झूठ बोलते हैं तो एक घंटा उनचालीस मिनट का वीडियो है। ये लिपि पढ़ा रहे हैं, इसमें भी सुधार होगा। बस ये होना चाहिए कि हम जो चीज़ पढ़े वो चीज़ सही होना चाहिए, नहीं तो फिर सड़सठ सड़सठ पढ़ना और सड़सठ सड़सठ रटना, एग्जाम में जाके क्रॉस मार्क ले आना। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, आज हम लोग पढ़ेंगे लिपि। क्या पढ़ेंगे? लिपि। भाषा पढ़ चुके हैं। भाषा ध्वनियों पर आधारित है, जबकि लिपि उन ध्वनियों को रेखाओं द्वारा व्यक्त करती है। कहने का मतलब भाषा जो है किस पर, किस पर आधारित होती है? ध्वनि। हम क्या बताए थे, भाषा का मतलब होता है बोलना, बताना, कहना। ठीक है, अगर उसको हम आकार देना चाहे तो उसके लिए हमको किसका जरूरत पड़ेगा? लिपि का। जैसे हमको लिखना है कौआ तो क लिखेंगे तब ना होगा बाबू कौआ। हमको लिखना है छौआ तो छ लिखेंगे तब ना होगा। हमको लिखना है नौआ तब न लिखेंगे तब ना होगा। इसीलिए बोला हर लाइन को आप समझिए, अक्षर अक्षर समझिएगा तभी क्लियर होगा एग्जाम। बहुत भारी है एग्जाम। जितना आसान आप हिंदी व्याकरण को समझ रहे हैं ना उतना आसान है नहीं। अगर अपना औकात में रहना है तो एगो सेट पेपर उठा लीजिए ऑनलाइन। ऑनलाइन एगो सेट पेपर नहीं आता फ्री में, कोई चीज़ का आता है ना सेट पेपर सौ नंबर का, डाउनलोड करके और बैठ जाइए बनाने, आपका अपना औकात पता चल जाएगा। हम लोग तो सी टेट और jtet पढ़े हुए हैं, इसीलिए आपको करवा भी दे रहे हैं अच्छे तरीके से तोड़ तोड़ के, और उन लोग पढ़ाए थे इसीलिए हम भी आपको तोड़ तोड़ के पढ़ा दे रहे हैं। सुनिएगा ध्यान से।
उन ध्वनियों को रेखाओं द्वारा व्यक्त करती है। दोनों में केवल अंतर होता है माध्यम का। दोनों में अंतर होता है किसका? माध्यम का। भाषा मुंह से, लेखन हाथ से। कोई दिक्कत? यानी कि वर्ण जो होगा वो किससे? हाथ से। कोई दिक्कत बाबू? डॉक्टर देवेंद्र नाथ शर्मा के अनुसार लिपि ने भाषा को देश और काल के बंधनों से मुक्त कर दिया है। भाषा की क्षण भाषा की क्षण अस्थायीता को चिर अस्थायीता में परिवर्तित कर दिया है। लिपि ने भाषा को देश और काल के बंधन से क्या किया है? अलग कर दिया है। उसका बंधन जो है वो खत्म है, है ना। देश और काल नहीं समझे मतलब हम हिंदी जानते हैं, हम जब साउथ में गए तो बोले हमको पानी देना, तो बोला पानी वाटर, बोला कि हाँ पानी वाटर, तो दिया। देश को बंधन से मुक्त किया कि नहीं किया? आप कहीं भी गए इशारा करके भी पानी मांग सकते, पानी बोलिएगा भी तो जान जाएगा। क्यों? तो हल्का हल्का उनको भी नॉलेज होता है। जैसे इंग्लैंड से कोई आएगा वाटर बोलेगा तो क्या उसको वाटर आप नहीं दीजिएगा? दीजिएगा ना। इसीलिए बोला काल। काल कहने का मतलब कोई कालखंड हो, हम रामायण को आज के डेट में पढ़ पाते हैं और जान पाते हैं कि रामायण में क्या लिखा हुआ था। इसीलिए कहा गया देश और काल मतलब समय से इसको दूर। जो चीज आज हम लिख के जा रहे हैं, क्या मेरा नाती का नाती का नाती का नाती पढ़ नहीं पाएगा? क्या नहीं पढ़ पाएगा? पढ़ पाएगा। लिपि का विकास, लिपि का विकास विभिन्न विभिन्न प्रकार की लिपियों से माना जाता है। लिपि का जो विकास होता है विभिन्न प्रकार के लिपियों से माना जाता है। पहला चित्रलिपि। कौन सा लिपि? चित्रलिपि। नहीं समझे? जैसे चित्रलिपि में कोई चित्र बना के आप बता दिए, ठीक है। सूत्र लिपि जिसमें कुछ चित्र हो, प्रतीकात्मक लिपि कुछ प्रतीक बना के दिखाए, भावमूलक लिपि जिसको इमोजी बोलते हैं आज के डेट में, दांत को गिजड़ दिया तो हंस रहा है, लोर गिरा तो रो रहा है, नाक से सीतर निकला तो बुखार है, जानबे करते हैं आप लोग वो सब चीज़, तो इस सब में तो माहिर हैं आप लोग। भाव ध्वनि मूलक लिपि और ध्वन ध्वनि मूलक लिपि, इतना लिपि है। विद्वानों का यह मान्यता है कि चित्रलिपि के माध्यम से ही मनुष्यों ने लिखना आरंभ किया है। मन विद्वान लोग का मानना है कि चित्रलिपि के माध्यम से ही हम लोग पढ़ना लिखना शुरू किए हैं, या फिर हम सॉरी पढ़ना नहीं लिखना हम लोग क्या किए हैं, शुरू किए हैं। तो इस लाइन को अंडरलाइन किया जाए your honour साहब, है ना। पूछेगा आपका जो लेखन का प्रारंभ हुआ है, लेखन आपका जो प्रारंभ हुआ है वो किस लिपि के माध्यम से हुआ है, तो आपका माध्यम क्या था? चित्रलिपि। क्या था? चित्रलिपि। कोई दिक्कत? लिपि के विकास में ध्वन्यात्मक मतलब ध्वनिमूलक लिपि का विशेष महत्व है। इसके दो भेद हैं। इसके कितने भेद हैं? दो भेद है। ध्वनिमूलक मतलब समझ रहे हैं, सुबह में बता रहे हैं ना, जिससे ध्वनि निकलता है उसको हम लोग बोलते हैं। अक्षरात्मक लिपि, इस लिपि के चिन्ह अक्षर को व्यक्त करते हैं। इस लिपि के चिन्ह किसको व्यक्त करते हैं? अक्षर को व्यक्त करते हैं। जैसे क, तो क में हलंत है। नागपुरी में याद है ना, बुक में क्या लिखा हुआ था? नागपुरी का बुक जब आप पढ़ रहे थे बाबू तो उसमें क्या लिखा हुआ था?
कैसे तोड़ा हुआ था? क जोड़ अ में हलंत लगा था, जो कि सरासर गलत था। उस समय भी हम कटवाए, पूरा बुक को सुधार करवाए थे और डंके का चोट पे सुधार करवाए करवाए थे ना। तो यहाँ पर भी आपको डंके के चोट पे ही हम सुधार करवाएंगे, सब चीज ध्यान दीजिएगा। इस लिपि के चिन्ह अक्षर को व्यक्त करते हैं। इस लिपि का जो चिन्ह है वो किसको व्यक्त करता है? अक्षर को व्यक्त करता है। जैसे क दो गो चीज से मिलकर बना है। यह अक्षरात्मक लिपि का उदाहरण है। देवनागरी लिपि, अरबी लिपि, फारसी लिपि, बंगला लिपि, गुजराती लिपि, उड़िया लिपि, तेलुगु लिपि अक्षरात्मक है। ये कैसा है? अक्षर वाला लिपि है। कौन कौन? देवनागरी आपको पूछ सकता है, हल्के में मत लीजिए, नहीं तो नंबर हल्का हो जाएगा एग्जाम में। देवनागरी, अरबी, फारसी, बंगला, गुजराती, उड़िया, तेलुगु, ये क्या है? अक्षरात्मक लिपि है। कहने का कहने का मतलब है भैया इनके पास अक्षर है। इस फिर है वर्णात्मक। इस लिपि में प्रत्येक वर्ण के लिए अलग अलग चिन्ह होता है। प्रत्येक वर्ण के लिए अलग अलग चिन्ह होता है, ठीक है। रोमन लिपि वर्णात्मक लिपि। रोमन जो लिपि, रोमन मतलब क्या? I am a boy, you are girl, she is gone बोलते हैं ना। हाँ, तो ये चीज रोमन लिपि वर्णात्मक लिपि है। जैसे रोमन में क के लिए क्या लिखा जाता है बाबू? के लिखते हैं ना। ख के लिए क्या लिखते हैं भैया? के एच। पापा याद है हम लोग को, जब हम लोग रहते थे गोपालगंज में, पापा का पोस्टिंग था, तो बोलते थे इटकी लिखो, तो हिंदी में तो लिख दिए, बोला हम इंग्लिश में लिखो, नहीं लिख पाते थे तो मनोहर पोथी को खोलते तो बोलते देखो आई ई बड़ी ई का क्या आया? आई, ट का क्या आएगा? टी, के का क्या आएगा? क का क्या आएगा? के, और हर दीर्घी का क्या आएगा? आई, इटकी। फिर लिखवाते थे बेड़ो, तो लिखे थे बेडो, क्या लिखे थे? डे, डड़ा डड़ा का ड मारे थे तो पीठ में एक बेलना देते थे, गदम गद, पढ़ाने से बहुत मार। मेरा छोटा भाई पापा से भिड़ जाता था एकदम पूरा, हम कैसे मारिएगा आप हमको, छोटा था दूसरा क्लास। हाँ, चलिए यही होता है, गार्जियन आपके ऊपर मेहनत करेगा तो आप भी फसल दमदार काटेंगे। आज गार्जियन काट रहे हैं और क्या। भाषा विज्ञान की दृष्टि से इसे आदर्श लिपि माना जाता है। पूछेगा वर्णात्मक लिपि या फिर अक्षरात्मक लिपि, दोनों में से कौन सा लिपि आदर्श लिपि है? आपका उत्तर होगा वर्णात्मक लिपि। कौन होगा? वर्णात्मक लिपि। कोई दिक्कत भाइयों बहनों? किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं ना? पाणिनि की अष्टाध्यायी में लिपि, लिपिकर आदि शब्दों का उल्लेख है। पानी का, पाणिनि जो थे, पाणिनि नाम सुने होंगे, है ना, अष्टाध्यायी का रचना करते हैं और उनके ग्रंथ में, मतलब अष्टाध्यायी जो ग्रंथ है, सबसे पहले देखिए आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं अष्टाध्यायी। अभी थोड़ा देर पहले पढ़े थे महर्षि पतंजलि के बारे में भाषा में महाभाष्य पढ़े थे। तो यहाँ पर थोड़ा सा समझिएगा अष्टाध्यायी इसका क्या नाम है, अष्टाध्यायी क्यों नाम है। अष्टाध्यायी जो ग्रंथ है ना वो आठ अध्याय में लिखा गया है।
कितना अध्याय में लिखा गया है भैया? आठ अध्याय में, इसीलिए इसका नाम है अष्ट अध्यायी। और जब मिला दिया ना, संधि कर दिया, तो अष्टाध्यायी हो गया। क्या हो गया? अष्टाध्यायी हो गया। इसमें प्रत्येक अध्याय में कै गो पद है मालूम है? चार गो पद है। इसके प्रत्येक पद में, प्रत्येक अध्याय में चार गो पद है। और प्रत्येक पद में आपको बता दे रहे अड़तीस से लेके दो सौ बीस गो सूत्र है। कितना है? अड़तीस से लेके दो सौ बीस गो सूत्र है। जब यूपीएससी का आप तैयारी कीजिएगा तो ये चीज आपका कंटेंट आपके दिमाग में होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, है ना, है ना। अगर इसको कुल मिला दिया जाए ना तो कितना सूत्र आता है एग्जाम में? आता है बाबू चार हजार सूत्र। कितना सूत्र आता है? चार हजार सूत्र आता है। और एक बात आपको हम अलग से बता देते हैं, तीन लोग हैं व्याकरण में जिनके बारे में आप पढ़ते हैं। पहले हैं पाणिनि, दूसरे हैं पतंजलि जिसका बिस्कुट खा जाते हैं, है ना, योग दर्शन के प्रतिपादक, और तीसरे हैं आपको कौन? कात्यायन। कौन है? कात्यायन। इन तीनों को मिलाकर कहा जाता है बाबू, याद रखिए अगर हिंदी में तैयारी कर रहे हैं तो इनको कहा जाता है त्रिमुनि। क्या कहा जाता है? त्रिमुनि। एक नंबर हिया फंसा, पूछेगा त्रिमुनि किन्हें कहते हैं तो आपको बताना होगा पाणिनि, पतंजलि और कात्यायन। किनको कहा जाता है? कात्यायन। गड़बड़ाइएगा नहीं ना। जैसे नरम दल गरम दल था, गरम दल के नेता लाल बाल पाल, तीन गो थे ना, जैसे तीन गो देवता होते ब्रह्मा विष्णु महेश, इसी तरह से। आगे चले, कोई दिक्कत नहीं। आगे है पाणिनि की अष्टाध्यायी में लिपि लिपि कर आदि शब्दों का उल्लेख मिलता है। किसी भाषा की ध्वनियों को व्यक्त करने के लिए जो चिन्ह संकेत प्रयुक्त होते हैं उसे लिपि कहते हैं। किसी भाषा को प्रयुक्त करने के लिए, किसी भाषा को क्या बोला, व्यक्त करने के लिए जो चिन्ह संकेत प्रयुक्त होते हैं उसी को हम लोग लिपि कहते हैं। कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। डॉक्टर सहस्त्रबुद्धे, वीरू सहस्त्रबुद्धे, थ्री इडियट वाला वायरस याद आ रहा ना? हाँ, वो नहीं है। डॉक्टर सहस्त्रबुद्धे के अनुसार लिपि रूप अक्षर विचार रूप मानसिक क्रिया का ही एक बोध चिन्ह है। देखिएगा, इनका बात को समझिए, ये क्या कहना चाहते हैं। ठीक है, एग्जामिनेशन में कथन से आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, लेकिन बुक में था तो हम आपको दे देते हैं। समझिए, लिपि रूप अक्षर विचार रूप, लिपि रूप अक्षर विचार रूप मानसिक क्रिया का ही एक बोध चिन्ह है। लिपि रूप हो या अक्षर विचार रूप हो, हमारे मानसिक क्रिया का ही एक बोध रूप है। बोध मतलब क्या होता है? ज्ञान। बोध मतलब क्या होता है? ज्ञान। जैसे भगवान बुद्ध को, गौतम को, बुद्ध उनका नाम नहीं था, गौतम को बोध हुआ किसका? ज्ञान का, इसीलिए उनको बोध हुआ। बोध हुआ तो बोध सबसे क्या बना? बुद्ध। जो ग्रहों में अगर ज्ञान के देवता होते हैं तो बुद्ध होते हैं। अगर बुध आपको जिसके साथ बैठेंगे ना, उसके साथ वो फल देते हैं। याद रखिएगा, थोड़ा सा बता देते हैं ज्योतिष शास्त्र आपको। जैसे अगर शनि के साथ बैठे हैं, आपका दिन खराब चल रहा है तो भीतरे चल जाइएगा। मंगल के साथ बैठे हैं तो परेशान रहिएगा। बृहस्पति के साथ अगर बुध बैठ गए ना तो आपको ज्ञान मिलेगा। क्यों? तो बुध नपुंसक ग्रह है। बुध जो है नपुंसक ग्रह, नपुंसक मतलब समझते हैं ना, हाँ, नपुंसक ग्रह, वो जिसके साथ गए उसी के साथ फल देते हैं। ऐसे ज्ञान के देवता है, इसलिए वीरु सहस्त्र बुद्धे। चलिए, चितले के अनुसार ध्वनि और वर्ण चिन्ह के संबंधों का नाम ही लिपि है। एक ही चिन्ह से यदि एक ध्वनि ज्ञात हो जाए तो लिपि का उद्देश्य सफल माना जा सकता है। चलिए, <clears throat> भारत की प्राचीन लिपियां, भारत का प्राचीन लिपि जो है उसके बारे में पढ़ेंगे। जैन साहित्य के पनवा, पनवना सूत्र में 18 लिपियों के नाम दिए गए हैं। जैन साहित्य का जो पनवना सूत्र है उसमें कितने लिपियों का नाम दिया गया है? 18 लिपि का नाम दिया गया है। देखिए एक चीज आपको बताते हैं, कोई एग्जाम आप लिख रहे हैं और जैसे लास्ट में अगर सूत्र सूत्र करके रहे ना, सूत्र सूत्र करके रहे और पूछे कौन धर्म का ग्रंथ है, भैया चुपचाप तुम मानना जैन धर्म का ग्रंथ है। ट्रिक बता दे रहे हैं तुमको हम। अगर लास्ट में सूत्र है तो तुरंत मारो जीएस क्लियर, वो जैन ग्रंथ है, एकदम हंड्रेड बाई हंड्रेड परसेंट सही, कहीं पर काट के आप नहीं दिखा सकते हमको। बाई चांस रेयर में, अब थेथरोलॉजी में जाइएगा तो कुछ और ढूंढ के लिए वो अलग चीज है, लेकिन अभी तक का मेरा जानकारी के अनुसार वो बुक क्या होता है, जैन ग्रंथ होता है। तो पनवना सूत्र में कितने लिपियों का वर्णन है? 18 लिपियों का वर्णन है। बौद्ध साहित्य की संस्कृत पुस्तक ललित विस्तार, क्या नाम है बाबू? बौद्ध साहित्य का संस्कृत पुस्तक है और बुक का क्या नाम है? ललित विस्तार। उसमें कितना लिपि का वर्णन है? 64। जैसे योगिनी कितनी होती है? 64। जो आपका लूडो होता है, लूडो नहीं, जो आपका क्या होता है जी, चेस, शतरंज, उसमें कितना होता है घर? चरका करिया मिला के होता है ना 64। याद रखिएगा। आयाम भी कितने होते हैं? आयाम, ऊंचाई, गहराई होता है ना, लंबाई, चौड़ाई, समय, काल जो होता है वो भी कितने होते हैं? 64। आपको हम बताएं, ध्यान दीजिएगा, बहुत सारा क्वेश्चन है जिसका आंसर क्या है? 64 है। अगर एक घन का दांत 32 गो है तो दो जन का दांत मिलाएंगे तो कितना होगा? 64 होगा। जनी मर्द का दांत कै गो होता है? तो 64 गो होता है। ये भी एगो क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। चलिए इधर आते हैं, मजाक कर रहे थे, समझने के लिए आपको बता रहे थे। पनवना सूत्र जो है, पनवना सूत्र में कितना बताया गया भैया लिपि? 18। कितना बताया गया? 18। हम पूछेंगे पनवना सूत्र में कितना लिपि है? 18। पनवना सूत्र में कितना लिपि है? 18। पनवना सूत्र में कितना लिपि? 18। अगर आपसे पूछा जाए ललित विस्तार में कितना लिपि है तो आप क्या बोलेगा? 64। अब रहा बात कि भैया जब 18 लिपि उधर है तो कहाँ चल गया वो लोग, और इधर जो ललित विस्तार में जो 64 लिपि दिया गया वो कहाँ गया? तो पनवना सूत्र का जो लिपि है ना वो साउथ के तरफ है, बुक में नहीं लिखल मिलेगा।
गुरु। गुरु का मतलब, गु का मतलब होता है अंधकार, रू का मतलब दूर करने वाला, अंधकार को जो दूर कर दे उसको गुरु बोलते हैं। बात समझ में आया? बुक में लिखल नहीं मिलेगा। और जो ये ललित विस्तार है ये उत्तर भारत में ही रह गया और इसके अंतर्गत चौसठ है, तो चौसठ का तो नाम यहाँ पर नहीं लेंगे, लेकिन हल्के में आपको बता देते हैं कुछ नाम, सुनिएगा कौन कौन लिपि का वर्णन है यहाँ पर। ब्राह्मी, खरोष्टी, अंग, बंग, मगध, शाकरी, उसके बाद था आपको द्रविड़, किरात, उग्र, संख्या, पारुष्य। लगभग आपको हम बता दिए दस गो आसपास का बता दिए भैया, चौंसठ गो है, तो उसमें अभी भी उसका यूज हो ही रहा है। फिर से एक बार सुनिएगा, ब्राह्मी, खरोष्टी, अंग, बंग, मगध, साकरी, द्रविड़, किरात, उग्र, शांक, पारुष्य, इतना का वर्णन आपको मिलेगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो पनवना सूत्र में कितना भैया? अठारह। ललित विस्तार में कितना मैया? चौसठ। हाँ, ये लो मैया है, तुम लोग भैया है मेरा। हाँ, अभी जाते समय समोसा खिला के जाना हमको। आगे है बाबू, हमारे देश में, देश के पुराना पुराने शिलालेखों और सिक्कों पर दो प्राचीन लिपियां मिलती हैं। कितनी लिपियां मिलती हैं? दो गो प्राचीन लिपि मिलती है। एगो है ब्राह्मी और दूसरा है खारोष्टी। कौन है? खारोष्टी। जो सम्राट अशोक जो थे वो कौन भाषा में लिपि, कौन लिपि में लिखवाए थे? तो ब्राह्मी में भी लिखवाए, खारोष्टी में भी लिखवाए और अरमाइक में भी लिखवाए, और कहीं कहीं देवनागरी में तो नहीं मिलता है, लेकिन इतना तीन गो लैंग्वेज में बहुत लिखवाए। ठीक है, जब सुबह आप पढ़ रहे थे तो एक लड़का बोला सर क्राउन पब्लिकेशन पढ़ रहे हैं, तो हम बताएं उसको कि बाबू हम कुछ भी पढ़ रहे हैं उससे तुम परेशान नहीं हो, लेकिन एक बात जानो, अगर गलती को तुम सुधार कर पाओ तभी पढ़ो उससे, नहीं तो मत पढ़ो। इसमें एक्स्ट्रा कंटेंट भी तो दे रहे हैं आपको, बात को समझिएगा, एक्स्ट्रा कंटेंट नहीं मिल रहा है। जैसे सुबह में जब आप पढ़ रहे थे तो आपको क्या बताया गया, भारत का जो भाषा है वो दो परिवार में बटा हुआ है, विश्व का जो तीन हजार भाषा है वो बारह परिवार में बटा हुआ है। तो बोला गया भारत का भाषा दो परिवार में है ना सर, तो भैया आपका बुक में गलत था, उसको हम तुरंत बोले चार परिवार, भारोपीय, द्रविड़, आग्नेय और तीनी तिब्बती। तो बुक में गलत था, क्रॉस किए कि नहीं किए? हाँ, तो सुधार के साथ पढ़ना है बाबू, सुधाकर के साथ नहीं पढ़ना है, सुधार के साथ पढ़ना है, और सुधा के अगल बगल नहीं बैठना है, ध्यान दो, अभी पढ़ाई करो। ब्राह्मी लिपि, क्या बोले हम? ब्राह्मी लिपि। ब्राह्मी लिपि भारत की सबसे प्राचीन लिपि है तथा सर्वश्रेष्ठ लिपि, ब्रह्मा जी के नाम जैसा है। तो आदि जिसको जगत पिता किनको बोलते हैं? सबका बाप, पालनहार कौन है? ब्रह्मा जी है, मार वो विष्णु भगवान है।
ने विष्णु।
जन्म जो देते हैं वो ब्रह्मा जी हैं, और जो सबको ले जाते हैं यहाँ से वापस कि come on come on come on come on बोल के ले जाते हैं, वो शंकर भगवान है। एक लोटा जल सब समस्या का हल। ब्राह्मी लिपि भारत की सबसे प्राचीन तथा सर्वश्रेष्ठ लिपि है। इस लिपि का प्राचीन रूप बस्ती जिले के पिपरावा के स्तूप तथा अजमेर के बडली गांव के शिलालेख से प्राप्त हुआ है।
हवा लाग लो नहीं लाग लो तो हिने देख, हम सिखा रहे हैं अभी। ब्राह्मी लिपि भारत की सबसे क्या है? प्राचीन लिपि है। और कैसी लिपि है? सर्वश्रेष्ठ लिपि भी है। इस लिपि का प्राचीन रूप, प्राचीन रूप कहाँ से मिलता है? बस्ती जिला। कहाँ? बस्ती जिला। कहाँ है बाबू? उत्तर प्रदेश में। कहाँ है भैया? उत्तर प्रदेश में। योगी आदित्यनाथ का नाम सुने हैं? बुलडोजर बाबा, वही गांव का, उसी जिला का हेड है वो, मतलब उस राज्य का। पिपरावा स्तूप और अजमेर जिला के बडली गांव के शिलालेख से प्राप्त हुआ है। ये जो बस्ती गांव है ना, बस्ती जिला सुने, ये आपको बहुत अजीब लग रहा है, बस्ती जिला कैसे होता है, गांव जिला बस्ती जिला, अच्छा नहीं लग रहा है ना? बात समझिएगा। प्राचीन काल में एक ऋषि हुआ करते थे भगवान राम जी के दरबार में, राजा दशरथ जी के दरबार में। उन ऋषि का नाम था वशिष्ठ। आप पढ़े होंगे ऋग्वेद में एक युद्ध हुआ था, दशराज्ञ युद्ध, जिसमें वशिष्ठ जो थे एक साइड थे और विश्वामित्र जो थे दस राजाओं के साथ थे। वशिष्ठ आपको रा, राजा सुदास के साथ लड़े थे, उधर से दस राजा और वशिष्ठ के साथ एक राजा सुदास, याद आ रहा है ना? वही वशिष्ठ मुनि का आश्रम था इस जिला में, और उस क्षेत्र का शुरू में नाम था वशिष्ठ, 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 वशिष्ठ करते बस्ती हो गया। रे बाबू, समझ में आया? ऐसने नाम नहीं पड़ा है, ध्यान दीजिएगा। उसका नाम कैसे पड़ा? वशिष्ठ जी के नाम से बस्ती हो गया। जैसे चेंज होता है ना, हाँ, लोहरदगा, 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 अब लोहरदगा बोलता है कभी कभी कोई। पहले तो चलिए रांची को ठीक बोलता था आदमी, ठीक नहीं बोलता था, रांची कहाँ जा रांची लगाता था, प्याज बोलता था। अभी थोड़ा थोड़ा सुधार हो रहा है, रांची जा रहे हैं, प्याज लाने जा रहे हैं, टमाटर लाएंगे, टोमेटो लाएंगे। अब तो इंग्लिश बोलने लगी है जनी लोग, क्या कीजिएगा, छुआ लोग भी इंग्लिश बोल रहा है आजकल। स्लीपर्स पहनेंगे, एप्पल खाएंगे मम्मा, टॉवेल दो मम्मा, माए को मम्मा कहने लगा। हम लोग माए कह के बिता दिए जिंदगी। माए और गाय दोनों बराबर, कहावत होता था ना, कहते थे कि नहीं? हाँ, तो इस लिपि का प्राचीन रूप पिपरावा बस जिले के पिपरावा, प्राचीन रूप बस्ती जिले के पिपरावा स्तूप तथा अजमेर जिले के अजमेर शरीफ का नाम सुने होंगे, हम्म, बडली गांव से प्राप्त हुआ है। इस लिपि का समय था पांचवी सदी। क्या था? पांचवी सदी से लेके 350 ईस्वी, पांचवी सदी ईसा पूर्व से लेके साढ़े तीन सौ ईस्वी तक माना जाता है। इस लिपि, इस यह लिपि अशोक के काल में राष्ट्र लिपि के रूप में प्रचलित थी। ये जो ब्राह्मी लिपि है, है ना, अशोक के समय में किस लिपि के रूप में जानी जाती थी? राष्ट्र लिपि। और हजामा आज हमारा लिपि कौन सा है? देवनागरी लिपि। कौन सा लिपि है? देवनागरी लिपि। दक्षिण में पल्लव लिपि के रूप में विकसित होकर तेलुगु, कन्नड़, तमिल, मलयालम को जन्म दिया। दक्षिण में पल्लव लिपि के होकर, पल्लव वंश याद है ना, दंती दुर्ग जिसका संस्थापक था, है ना, उसके रूप में विकसित होकर तेलुगु, कन्नड़, तमिल, मलयालम, याद है ना, इसको क्या कहते हैं? शास्त्रीय भाषा। अरे भैया बिहाने पढ़ाए हैं, गड़बड़ाना मत। इसको क्या बोलते हैं? शास्त्रीय भाषा, जिसमें तेलुगु को कब मिला था शास्त्रीय भाषा का दर्जा? 2008, एग्जाम में आएगा।
हम पहले बता दे रहे हैं, एग्जाम में आएगा, कंफर्म रहिए आप। मलयालम को कब मिला था? 2013 में। तमिल को कहिया मिला था? तो सबसे पहले इसी को मिला था। अरे पगला पगली लोग, 2004 में। कन्नड़ को कहिया मिला था? तो 2008। याद आ रहा ना? बताएं तो इसको आप ध्यान रखिएगा, फिर से एक बार रिकॉल करवा दिए। ये सब कंठस्थ होना चाहिए, गला में होना चाहिए, पूछे और धाए धाए बोलिए तब ना मजा है, नहीं तो सजा है। सचिवालय नहीं तो शौचालय, उत्पादों आफत हो जाएगा। इसको ठीक से नहीं पढ़िएगा तो समझ लीजिए कोई एग्जाम नहीं निकलेगा आपका। यह लिपि अशोक के काल में राष्ट्र लिपि थी। आज हमारा लिपि क्या है? हिंदी में तो देवनागरी लिपि है। ठीक है, कौन सा लिपि है? देवनागरी लिपि है। क ख ग घ अंगा पहाड़ में धूंगा बोलते हैं ना, बचपन में बोलते थे, आज भी हमको याद है। हम मेरी मैम जो होती थी उनका नाम मीरा चौहान था। हमको कैम्ब्रिज में हम पढ़े, टाटी शेलवे में, तो सीबीएसई बोर्ड से पढ़े हुए और समझ लीजिए आपको हिंदी और नागपुरी हम पढ़ा रहे हैं। तो लिखा हुआ था स इ य ज ना ना, उसके बाद लिखा था बिंदु, स्क्रीन पे दिख रहा होगा स इया होता है ना, इया का प्रयोग नागपुरी में तो नहीं होता है, लेकिन चिया में होता है, बताया गया है ना। तो सही जाना आना वो लिखा हुआ था। तो मैम बोली कि चलो खड़ा हो जाओ। मैं इनका मूड खराब था, शायद कहीं से झगड़ा उगड़ा हुआ हो चाहे कुछ हुआ होगा, खड़ा तो कर दी। अब बोली कि सबको इसको पढ़ो, ये क्या लिखा हुआ है। तो हम सब कोई पढ़ रहा सैया जनाना सैया जनाना, सबको एक साइड करियो, दम तक कूटी थी। उसको पढ़ा जाता संजनाना। क्या पढ़ते हैं? संजनाना। फिर एक पिक्चर आया मोहब्बतें, मोहब्बतें में जो हीरोइन का नाम था याद कीजिएगा संजना था। उसके बाद बहुत सारा लड़की का जन्म हुआ है, जो लड़की का जन्म हुआ है उसके बाद सबका नाम संजने है। अगर संजना नाम मिला समझिएगा माए बाप मोहब्बतें से प्रभावित है, पीड़ित है। जब कुछ कुछ होता आया था उसके बाद जितना लड़की का नाम आया सबका नाम क्या था? अंजलि। सबका नाम अंजलि। जहां अंजलि मिला समझिएगा माए बाप कुछ कुछ होता से प्रभावित है। समझ गए ना? तो ऐसे ही बताया आपको, उस समय पढ़ नहीं पाए थे। और एक बार फिर टेस्ट ली एक सप्ताह बाद, लिखी का मालूम है क आधा ल प त रु, तो बोली पढ़ रहा, तो सब पढ़ा। उस दिन तो हम दिमाग लगाए, वो उसकी मार नहीं खाना है। सब बोला कलप कलपतरू कलपतरू, तो बोला जतरू तुम लोग एक साइड हो जाओ। जतरू लोग को एक साइड की और दम तक कुटी। उस दिन हम नहीं कुटाए थे, कल्पतरू पढ़े थे उस दिन, याद कीजिएगा। कल्पतरू का वृक्ष रास्ता में नगड़ी फाटक के पास है, railway फाटक के पास है, उनका दर्शन कीजिए, उनको पूजा भी किया जाता है, प्रणाम किया जाता है, इच्छा मांगा जाता है, इच्छित वर मांगा जाता है, कहा जाता है। चलिए इधर आते हैं। ब्राह्मी पढ़ा चाहे साक्षर, और इतना खासियत बता रहे मीरा चौहान जो मैम है, अभी फिलहाल में हम मिले हुए थे, वो अपना रुद्र अभिषेक करवा रही थी मंदिर में, तो मिले थे। मिले तो 20-22 साल हो गया उनसे मिले हुए, बहुत दिन हो गया था मिले हुए। तो मैं बहुत खुश हुई, पहचान ली, बोला अरे बेटा तुम शिव, ऐसा करके बहुत अच्छा लगा मिले। उनका पढ़ाया हुआ स्टूडेंट बता रहे हिंदी में 99 नंबर लाया था सीबीएसई बोर्ड में, 99 नंबर हिंदी में लाना आफत होता है बाबू, हिंदी में और संस्कृत में बहुत अच्छा पढ़ाती थी और बहुत मेहनती स्वभाव की, बहुत मेहनती स्वभाव की, उन्हीं के स्टूडेंट हैं। आज उन्हीं का फसल जो था, जो बीज बोई थी, उसको हम बैठ के काट रहे हैं, यही समझ लीजिए आप।
उनका वरदान है मेरे ऊपर, गुरु का आशीर्वाद है। चाहे चाहे साक्षर ब्राह्मणों की लिपि होने से या ब्राह्मी कलाई पर इसमें संदेह नहीं कि इसका जन्म भारत में ही हुआ था। इस लिपि के प्रणेता विद्वान ब्राह्मण ही होंगे। हो सके ब्रह्मा जी से निकला हो, हो सके ब्राह्मण शब्द से निकला हो, लेकिन एगो एगो कन्फर्म है कि इसका जन्म कहाँ हुआ है, तो हमारे कहाँ, हमारे भारत में। कहाँ हुआ है? हमारे देश भारत में। जय हिंद इसी को कहा जाता है, जानते हैं ना। चीनी विश्वकोश फावानसुलिन के अनुसार इसका निर्माता कोई ब्रह्मा या ब्रह्मा नाम के आचार्य हैं, अतएव इनके नाम पर नाम ब्राह्मी पड़ा। चीनी विश्वकोश है ना, उसके अनुसार चीनी का, चीन का, चीनी भाषा का जो विश्वकोश है ना, उसका नाम है फावासुलिन, है ना। नाक से बोलना है, कैसे बोलेगा? फावासुलिन, ऐसे बोलना है। हाँ, उसके अनुसार कहना है कि ब्रह्मा जी इसको उत्पत्ति किए हैं। पंडित राजबली पांडे का मत है भारतीय आचार्यों ने ब्रह्म की, ब्रह्म मतलब वेद अर्थात ज्ञान की रक्षा करने के लिए इसको बनाया, इसी आधार पर इसका नामकरण हुआ। इस लिपि का प्रयोग ब्राह्मण करते थे। इस लिपि का प्रयोग कौन करता था भाइयों बहनों? कौन करता था? ब्राह्मण करता था। पंडित वासुदेव शरण अग्रवाल, वासुदेव शरण अग्रवाल और ये सब जो नाम आप राजबली पांडे, चाहे आप जो जो भी कामता प्रसाद जो पढ़ते हैं ना, ये सारा नाम हम लोग डीएलएड में पढ़े हुए हैं हिंदी में। ये लोग बहुत बयानी आदमी, लंबा लंबा देता था भाषण, और डीएलएड में हम लोग को छापना होता था पाँच पाँच पेज एगो क्वेश्चन का आंसर। अब जब जाइएगा ना JPSC का मेंस लिखने, तो ये सब याद करके जाना होगा। ये मेंस लेवल का आपको हम पढ़ा रहे हैं, ये जो पढ़ रहे हैं ना, ये JPSC का मेंस है, इससे आपका मेंस पढ़ लिए मतलब पीटी क्लियर, पीटी का तो औकात नहीं है तेरे सामने, बस यही समझ लो। नहीं तो फिर जानबे करते हैं ये इश्क नहीं आसान, आग का दरिया है और ढूक के जाना है। डूबना तो बाद में, पहले तो ढूक के जाना है, डूबना तो बाद में, उसको समझ लो। पंडित वासुदेव शरण अग्रवाल का मत है कि ब्राह्मी लिपि के आविष्कारक विद्वान ब्राह्मण थे जो ब्रह्मा से इनकी उत्पत्ति मानते हैं। अच्छा, कुछ पढ़ लिए थे क्या? इसी आधार पर इस लिपि का नामकरण हुआ है। आगे है उत्तर भारत की लिपियां। क्या है? उत्तर भारत की लिपियां। पहला लिपि है बाबू गुप्ता जी का। क्या नाम है उसका? गुप्त लिपि। क्या नाम है भैया? गुप्त लिपि। पिक्चर देखे हैं बॉबी देओल का गुप्त गुप्त, मनीषा कोइराला थी और काजोल थी, दोनों एक मर्डर उर्डर चल रहा था पिक्चर, देखे हैं कि नहीं बॉबी देओल का पिक्चर? उस समय का सुपर डुपर हिट हुआ था और म्यूजिक एकदम बड़ी खतरनाक, सुनिएगा तो अभी हिल जाइएगा। हम एक बार देखे थे, अच्छा लगा था, एक पानी का जहाज बना हुआ था। चलिए ऐसा ही हो गया। गुप्त काल के बारे में तो आप लोग जानबे करते होंगे, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त सुने हैं ना, घटोत्कच भी गुप्ते काल में था बाबू, था ना घटोत्कच एक उसका पूर्वज, श्रीगुप्त संस्थापक, वास्तविक संस्थापक, उसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय थे ना, समुद्रगुप्त थे, कुमार गुप्त थे, बहुत सारे शासक होकर निकले। जो सबसे प्रतापी शासक हुआ समुद्रगुप्त था, सबको रेल दिया, सबको रेल दिया। कौन? समुद्रगुप्त। वही गुप्त का बात हो रहा है, गुप्त लिपि।
चौथी तथा पांचवी सदी के समय गुप्त राजाओं के काल में इसका प्रसार होने के कारण यह लिपि गुप्त कहलाई, यह गुप्त लिपि कहलाई। कब? तो चौथा और पांचवा सदी के समय इस लिपि का विकास हुआ था। ठीक है, आप एक बात को समझिएगा, आप तो पढ़ रहे हैं लेकिन ठीक है, अब गुप्त लिपि है लेकिन कौन भाषा लिखना है इसे? लिपि हमारा गुप्त है। जैसे आजकल आप लिखते हैं हम तुमको याद कर रहे हैं, एच ए एम हम हुआ, तुमको टी यू एम को तुमको याद कर रहे हैं, वाई डबल ए डी याद कर रहे हैं। ये कौन सा लिपि आप लिख रहे हैं? रोमन। ये कौन सा लिपि है बाबू? रोमन। तो भैया जब गुप्त लिपि आप लिख रहे थे तो किस भाषा को लिखने के लिए लिख रहे थे, कौन सा भाषा का प्रयोग था? यहां पर नहीं दिया हुआ है, नहीं मिलेगा। ठेपो कानी मुनि रेवटवा ठेपो नहीं लिखल रहेगा, आपको पता करना होगा। तो आपको सुबह में जब हम पढ़ा रहे थे तो बता रहे थे गुप्तों का जो राजकीय भाषा था वो कौन सा भाषा था भैया? तो संस्कृत। कौन सा भाषा था? संस्कृत। तो इस गुप्त लिपि में किसका प्रयोग कर रहे थे लोग लिखने में? तो ये गुप्त लिपि में संस्कृत को लिखने का प्रयोग कर रहे थे। ठीक है, अगर आप देवनागरी लिपि भी जानते हैं ना, देवनागरी लिपि भी जानते हैं ना, मान लीजिए मुगल लोग का शासन रहता तो आपको मुगल का भाषा लिखने के लिए आपको देवनागरी लिपि का प्रयोग करना पड़ता। पहले के लोग जल्दी देवनागरी लिपि एक्सेप्ट नहीं कर पाते थे, देवनागरी लिपि नहीं जान पाते थे। पहले उर्दू लिपि ही बहुत प्रसिद्ध था बाबू, आपको बता दे रहे कैसे। एक पिक्चर आप देखे होंगे, पिक्चर का नाम है आनंद। अगर नहीं देखे हैं तो एक बार आंख खोल के देख लीजिएगा, बहुत मजा आएगा, थोड़ा सा रोने का भी मन करेगा। और उनको जो राज, जो राजेश खन्ना होता है उसको बीमारी होता है, बीमारी का नाम होता है लिंकोसर्कोमा द नोज, और उसको पता होता है कि कुछ दिन के बाद हम मरेंगे। उसी क्रम में एक गाना आता है, मैंने तेरे लिए ही सात रंग के सपने चुने कि सपने सुनहरे सपने। देखिएगा वो गाना यूट्यूब में सर्च कर लीजिएगा, जब गाना आएगा ना तो एक बार उसका डायरी को दिखाएगा, देखिएगा उर्दू में लिखा है वो गाना, उर्दू लैंग्वेज में लिखा है, हिंदी में नहीं दिखेगा आपको, उर्दू लैंग्वेज में लिखा हुआ मिलेगा। तो समझ लीजिए, मतलब कुछ भी हो, भाषा कुछ भी हो, लिपि का प्रयोग हर जगह पर अलग अलग हुआ। मैंने तेरे लिए ही सात रंग के सपने चुने, सपने सुनहरे सपने, समझ में आ रहा है ना। हिंदी का लगभग वर्ड इसमें भी है, मैंने तो आपको पूरा का पूरा हिंदी का वर्ड है, है ना, अहम से मैं निकला हुआ है, निकला हुआ है ना। आप सोचिए उसको उर्दू लिपि में लिखा गया है, मतलब अरबिक लिपि में, स्क्रिप्ट में लिखा हुआ है। तो ध्यान रखिएगा, गुप्त लिपि चौथी पांचवी सदी के समय में गुप्त राजाओं के काल में हुआ, ठीक है, लेकिन कौन भाषा को लिखने के लिए हुआ? एग्जाम में आएगा तो क्या कीजिएगा? संस्कृत। भैया बुक कोई भी हो, टॉपिक दमदार होना चाहिए और कंटेंट झन्नाटेदार होना चाहिए कि JPSC का मेंस और यूपीएससी का मेंस तुम्हारा क्लियर हो जाए, कुछ ना छूटे। फैन को थोड़ा चला दिया जाए।
आगे बताते हैं गुप्त लिपि के बारे में। यह लिपि, यही लिपि जो था गुप्त लिपि, वही आगे चलकर गुरुमुखी लिपि भी बनता है, यही लिपि देवनागरी लिपि भी बनता है, यही लिपि जो है बंगाली लिपि बनता है। सब लिपि इसी से शुरू होता है। कोई दिक्कत, कोई तरह का कष्ट नहीं ना? तो सबसे प्राचीन लिपि कौन भारत का? ब्राह्मी लिपि, ठीक है, लेकिन ज्ञात में किधर पांचवी सदी में कौन शुरू हुआ भैया? गुप्त लिपि। कोई दिक्कत? उसके बाद चलेंगे कुटिल लिपि। कौन लिपि? कुटिल लिपि। अब नाम सुन के तो लग रहा होगा डाइन बिसाही लोग का लिपि होगा, जा जरूर मामा शकुनी का होगा, बच्चे मेरा बच्चे करेगा। जब महाभारत देखे थे ना, मेरा बच्चे पैर को लेकर आता था, एगो गोड़ को उठा उठा के लाता था, लग रहा है कि कुटनी वाला काम होगा, जैसे लड़की लोग करती आएंगे जाना इनके जाना इनके, वो वाला चले रोपा रोपाता। आजकल गीत कौन गाता है, एक दूसरे का काने में ना बोलती है जाना इनके जाना इनके, और रोपा रोपा गया, खेत खत्म, जाना इनके कहते कहते पूरा चुगली चपड़े। लेकिन ऐसा नहीं है, ये कुटिल लिपि नाम है, लेकिन ये कुटिल लिपि क्यों है इसका कारण आप बताते हैं। ये थोड़ा कोडवर्ड में होता था। किसमें होता था? कोडवर्ड में। आप देखिएगा कोडिंग डिकोडिंग को देखिएगा क्या लिखता है, कोडिंग डिकोडिंग को कूट, कूट भाषा लिखता है कि नहीं? कूट हिंदी में देखो ना रे जाके रे, कूट भाषा लिखल है, वही कूट भाषा से का निकलल है? कुटिल। का निकलल है? कुटिल। अब इसके बारे में थोड़ा आपको बता देते हैं। कुटिल जो कहाँ गया रे, नहीं मेरा स्क्रीन थोड़ा सा गायब हो गया। हाँ चलेगा इधर, कोई बात नहीं, वो डीजे था समझ लीजिए, डीजे टाइप का गायब हुआ फिर आ गया। देखिए प्राचीन काल में जब गुप्त लिपि आया, गुप्त लिपि के बाद एक और लिपि आया, उसको कुटिल लिपि कहा गया। क्यों? क्योंकि ये थोड़ा सा कूट भाषा में होता था। और इस लिपि को अन्य, इस, इस लिपि का अन्य नाम क्या है तो बताते हैं आपको, उत्तर लिच्छवी लिपि। क्या नाम है इसका? एक नाम उत्तर लिच्छवी लिपि। जब आप सोलह महाजनपद पढ़ेंगे तो एक लिच्छवी गणराज्य भी पढ़ेंगे आप, जो नेपाल के बॉर्डर पर था। ध्यान दीजिए सोलह महाजनपद में। दूसरा, इसी को कहा जाता है क्या? सिद्ध मातृका लिपि। इसी को क्या कहा जाता है? सिद्ध मातृका लिपि। इसका दो नाम है। अब देखिए लिच्छवी क्या बताएं, किधर था? नेपाल के साइड। तो भैया ये भाषा भी किधर था? नेपाल के तराई के क्षेत्र में या नेपाल के क्षेत्र में था, तिब्बत में था, भूटान में था। बात समझे? ऐसे पढ़ना है, लिख दिया भसड़ भसड़ पढ़ लिए, ऐसे नहीं चलबे, ऐसा नहीं चलेगा। समझ में आया? खतरनाक है बाबू व्याकरण। व्याकरण तो सारा चैप्टर आपको हम ऐसा ही पढ़ाएंगे। अभी आप संज्ञा पढ़िएगा, वर्ण पढ़िएगा, सब ऐसा ही चलेगा मेरा टोटल ऐसा ही। आप देखिए कहीं पर कुछ लिखा हुआ था, आप सोच भी नहीं सकते जो चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ, जो चीज़ आपको हम बता रहे हैं। कहने का मतलब क्या, बिना तीन घंटा का मेहनत का हम आपके सामने प्रकट भी नहीं होते हैं, हिम्मत भी नहीं होता है कि बच्चा को गलत कैसे बता दे। अगर सोरठा सोरठा बताएंगे तो मेरा में और वो मास्टर में फर्क का होगा, अलग कंटेंट लेके आना होगा खुद को अलग रखने के लिए बच्चों के सामने, तब ना बच्चा इज्जत करेगा जी।
बात समझे कि नहीं? मेहनत को नहीं सलाम करता आदमी, आपको सलाम नहीं करता, आपके मेहनत को सलाम करता। आप अंबानी को प्रणाम नहीं करते, उसका दौलत को प्रणाम करते हैं। आप उर्फी जावेद को प्रणाम नहीं कर रहे, उसका ड्रेस को प्रणाम करते हैं आप लोग। बात समझे? चलिए, उर्फी जावेद मुर्दाबाद, इधर आइए, वापस आ जाइए। उससे तो मेरा खासा दुश्मन है, कहीं भेटाएगी ना तो वो बूढ़ा बोला था ना, देते उसको एक ईटा। आगे है का प्राचीन नागरी लिपि। क्या है भैया? प्राचीन नागरी लिपि। कुटिल लिपि से नौवीं शताब्दी के लगभग प्राचीन नागरी लिपि का विकास हुआ। देखिए, सबसे पहले गुप्त, गुप्त के बाद कुटिल, कुटिल के सॉरी कुटिल, कुटिल के बाद क्या आया? नागरी आया ना। ये सीरियल है, इसको समझते चलिएगा, आए बाय कोनो कर मत दीजिएगा कांड। उससे पहले, और सबसे पहले ब्राह्मी है बाबू, सबसे पहले कौन है? ब्राह्मी। तब आएगा कौन? गुप्त, तब कुटिल, तब प्राचीन नागरी। कुटिल लिपि से नौवीं शताब्दी के लगभग प्राचीन नागरी लिपि का विकास हुआ। यह उत्तरी लिपि है। इसका प्रचार उत्तर भारत में नौवीं शताब्दी के लगभग में मिलता है। कब? नौवीं सदी के लगभग में मिलता है, परंतु दक्षिण में भी कुछ जगहों पर आठवीं सदी में यह लिपि मिलती है। दक्षिण में इसको क्या कहा जाता है? नंदी नागरी। क्या कहते हैं? नंदी नागरी। एगो बात आपको हम बता देते हैं, हम लोग जैसे शंकर भगवान का खूब पूजा करते हैं, नंदी जी को उतना ध्यान नहीं देते। नंदी जी का कान में जाकर मुंह सुटा के लड़की लोग बोलती है कि हमको ये दे दीजिएगा, ये वाला टॉप खरीदना है, ये वाला सूट खरीदना है। देखिएगा मंदिर में जाइएगा ना तो नंदी जी का कान में बोलते हैं सबको जाके। हमारे तरफ भगवान शिव का काफ़ी पूजा होता है, लेकिन नंदी का कम पूजा होता है। साउथ में जाइएगा ना तो नंदी का बहुत पूजा होता है। अगर उसका उल्लेख देखना है आप, एकदम मतलब प्रमाण देखना है तो बृहदेश्वर मंदिर देखिए, जितना बड़ा का मंदिर उससे थोड़ा सा छोटा नंदी महाराज, बड़ा पहाड़ जैसा नंदी बाबा। नंदी महाराज का एगो खासियत हम बताते हैं। नंदी निकल गया, सोमवार का दिन है, भोलेनाथ का दिन है, एक लोटा जल सब समस्या का हल। समझिए, नंदी भगवान को जब आप देखे होंगे सर जी तो देखे होंगे उनका चार पैर होता है, तीन पैर आपको दिखाई नहीं देगा, एक पैर बाहर रहता है। गौर कीजिएगा, आप दुनिया का जितना नंदी देखना है देख लो, एक पैर बाहर क्यों है, उसका प्रमाण है वो भगवान को, भगवान का वेट कर रहे हैं। और देखिएगा नंदी महाराज का खास वो चीज नहीं बताएं कि क्यों एक पैर बाहर, बाहर है, वो थोड़ा लंबा चला जाएगा। आप एक चीज देखिएगा, नंदी महाराज जहाँ रहेंगे ना, नंदी महाराज शंकर भगवान उनसे एगो अलग रूम में रहते हैं। गौर किए हैं? वो क्या बताते हैं आपको? आप कहीं भी देखिए नंदी जी काफी दूर रहते हैं, बाहर में बड़ी दूरी में बैठ के देखते रहते हैं, एक गोड़ बाहर रहेगा उनका। देखें कारण क्या है, बोलते हैं कि हम अस्थिर से बैठल हैं, जो पूजा करने आ रहा है ना तुम लोग अस्थिर से जाओ, नहीं वो चीज़ नहीं। भगवान शिव ध्यान मग्न है और नंदी जी उनका वेट कर रहे हैं कि कब उठेंगे। और एक पैर इसलिए रखे होंगे, जैसे उठेंगे दूसरा पैर खट रखेंगे, हाँ प्रभु बोलिए। मतलब सेवक, एक भक्त का ये प्रकाष्ठा है। जैसे हनुमान जी थे प्रकाष्ठा, उसी तरह से ये भी एक प्रकाष्ठा है कि एक बैल, बैल नहीं मतलब कि जो थे, अब बैल तो कहना चाहिए, बसहा बैल बोलते हैं हम लोग अपना भाषा में, समझिए बाहर में इसीलिए बैठे हुए हैं, गेट के बाहर रहते हैं। गौर किए आप, शिव परिवार में गेट के बाहर रहते हैं।
तो आप भी वैसे ही बनने का कोशिश कीजिए, भक्त बनिए किसी का भी तो ऐसा ही बनिए कि जीवन पर्यंत लोग याद करें। जैसे हनुमान जी वानर थे, ये क्या है, बैल है, है ना, लेकिन देखिए क्या इन लोगों का आपस में मेल है कि बिना प्रभु का उसको नींद भी नहीं आ रहा, वहीं पर बैठल एक टंगड़ी निकाल कर। तो भैया इधर आइए, नंदी नागरी क्यों कहा गया? अधिकतर चीज में नंदी मिलेंगे। अभी देखिएगा आपको सेंगोल आया, सेंगोल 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 राजभवन में, हमारे संसद भवन में आया, उसमें भी क्या बना हुआ है ऊपर में, नंदी महाराज बने हुए हैं ना, चोल शासक से लिया गया है, समझ लीजिए नंदी महाराज का बहुत खेला है। और हम लोग तरफ तो केवल लक्ष्मी जी का ध्यान करते हैं, हम लोग, वो लोग पूरा ध्यान करता है सब चीज़ का। इसी प्राचीन नागरिक के पूर्वी रूप से कैथी, मैथिली तथा बंगला लिपियों का विकास हुआ तथा पश्चिम रूप में देवनागरी, गुजराती, महाजनी, राजस्थानी, महाराष्ट्री आदि का। अब देखिए इसमें इसी प्राचीन नागरी से पूर्वी में, कहा पूर्वी में, पूर्वी क्षेत्र में किसका, कैथी का। कैथी क्या है, व्हाट इज कैथी? अब कैथी को समझना है तो एक जाति को आप समझिए, उस जाति का नाम है कायस्थ। क्या नाम है? कायस्थ। और इस जनजाति के हमारे यहाँ, इस जाति के, जनजाति तो नहीं कहेंगे, शेड्यूल ट्राइब में नहीं आते हैं, इस जाति के एक हमारे यहाँ योद्धा हुए जिनका नाम था पांडे गणपत राय। क्या नाम था? पांडे गणपत राय। अब पांडे लगल है तो सब सोचता पंडित जी है, नहीं रे बुड़बक, पांडे उनका गोत्र चिन्ह है। बहुत सारा लोग पढ़ाता है पंडित जी का, कि पंडित जी नहीं है, पांडे मतलब वो नहीं होता है। ये पांडे गणपत राय जो है इनका गोत्र चिन्ह है, कुल का चिन्ह है, इसीलिए पांडे लगाते हैं। ये कायस्थ जाति के थे। कायस्थ जाति लाला, लाला जाति। आप देखे हुए लोग ज्यादा काम आपको मुनीम वाला करता है, टैक्सेशन करेगा, टैक्स पेड करवा देगा, या फिर आपको लिखा पढ़ी वाला, कोर्ट कचहरी वाला काम करेगा। ये लोग ज्यादा वकील भी रहते हैं, ये लोग ध्यान दिए। ये लोग अपना एगो लिपि बनाया और वही लिपि को सबसे पहले नाम दिया कायस्थी। क्या नाम दिया? कायस्थी। आप कायस्थी कहिया तक बोलिएगा, दो तीन सौ साल नहीं बोलिएगा। कायस्थी कायस्थी कायस्थी, कैथी कैथी। कायस्थी से का हो गया, कट के कैथी हो गया। हमारे यहाँ भी जमीन का पेपर अगर पूर्व काल का देखिएगा तो कैथी लिपि में मौजूद है। कोई दिक्कत? आगे। अच्छा, तथा पश्चिमी में देवनागरी, गुजराती तो जानबे करते हैं, महाजनी, राजस्थानी, महाराष्ट्री। शारदा लिपि, कश्मीर को लिपि को, कश्मीर की लिपि को शारदा लिपि कहते हैं। क्यों कहते हैं? जो कश्मीर की अधिष्ठात्री देवी जो है ना, कश्मीर की जो अधिष्ठात्री देवी, मतलब उन लोगों की सर्वे सर्वा जो देवी है, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है, उन देवी का नाम ही है शारदा देवी। इसीलिए वहां पर जो पीठ है उसका नाम है शारदा पीठ। वहां जो पीठ है उस पीठ का क्या नाम है? शारदा पीठ। इसीलिए जो लिपि बना उसको शारदा लिपि ही कहते हैं। क्लियर? कोई दिक्कत समझने में, कोई किसी प्रकार का कष्ट? माँ शारदा जो होती है ना, सरस्वती को माँ शारदा कहते हैं। माँ शारदे तू कहाँ बीना बजा रही है, हिने आओ, हम लोग भी डीजे करेंगे, इधर बजाओ। गाना गाते हैं ना भजन, हाँ वही वाला है, ऐसे सारा गाना, हाँ हाँ कर मारो भैया।
माँ शारदे तू कहाँ बीना बजा रही है, हम लोग सचिवालय को तरस रहे हैं, थोड़ा इधरो बीना बजा दो माता जी, है ना। सरस्वती माँ का पूजा कोई नहीं करता, लक्ष्मी जी का बहुत जोर शोर से होता है, याद रखिएगा। सरस्वती माता का पूजा किया कीजिए, एक वो स्थापित कर देंगे वो सरस्वती माता का मूर्ति, एक है मेरे पास, जो मिला हमको गिफ्ट में, उसको लगा देंगे, रोज दिन गोड़ लग के घुसना, हाँ चुरा के मत ले जाना, नहीं तो आदमी लोग सरस्वती माता जब विदा होती तो बाल ताल को नोच के रख लेता था किताब में, अब बोलता था इनका बाल रखेंगे तो ज्ञान बढ़ेगा, घंटा बढ़ता ज्ञान, बाल नोचिएगा कोई जा रहा है उसका बोलेगा रात तो छोटा खींच ले वो थी, ऐसा करना चाहिए, करता था लोग। उनका हंस का पंख को तोड़ लेता था और चौक खिलाता था। मैडम बोलते रहे चौक कहाँ गया रे, तो कोई खिला रहा है का रे, हिंदी का बुक में डाल के तो चौक डाल देता था मोर का पंख और मार उसमें चौक भरल रहता था। और गलती से अट्टी पट्टी कभी खेले और अट्टी पट्टी कौन पट्टी ठाए बंद किए तो पूरा चरका, ये सब ओवल कांड सब है, है ना। उससे ज्ञान नहीं बढ़ता है, पढ़ने से ज्ञान बढ़ता है। टोटका टपेड़ा करके कभी ज्ञान बढ़ा है? कभी नहीं बढ़ा है। एक लोटा जल सब समस्या का हल। इसीलिए हम कहते हैं जाइए ईश्वर के नज़दीक जाइए, माँ सरस्वती का ध्यान कीजिए। जब सुबह में उठिए तो मुस्लिम लोग दोनों हाथ को कैसे जोड़ते हैं, दोनों हाथ को सटाते हैं ना अल्लाह अकबर करने के समय हाथ को, वैसे दोनों हाथ को मिलाइए और बोलिए कराग्रे वसति लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती कर मूले तू गोविंद प्रभाते कर दर्शनम। कि आपका दर्शन कर रहे हो, उस दिन देखिए आपके पास कितना बुद्धि आता है और उस दिन देखिए कितना आपके पास माल आएगा, मतलब रुपया बहुत आएगा, कमाई बहुत बढ़ेगा, लेकिन तुम कर ही नहीं पाओगे। काहे? मोबाइल से फुर्सत मिलेगा तब ना, सबसे पहले टोमड़ेगा मोबाइल कहाँ, अगर हाथ से नहीं बैठा तो गोड़ से लतियाएगा इधर उधर, इधर उधर होगा, जब गोड़ से नहीं मिलेगा तो डांडा सबको चमकाएगा इधर उधर, कहीं तो होगा, यहीं पर तो रखे थे रात को साढ़े नौ बजे दस बजे, और डांडा से भी उसको खोज के निकालेगा, लेकिन खोज के जरूर निकालेगा। इस सबसे बचिए। कराग्रे वसति लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती कर मूले तू गोविंद प्रभाते कर दर्शनम। ठीक है, आगे चलेंगे हम लोग। आगे कहा है रे बाबू, कहाँ पढ़े थे? इसका विकास कुटिल लिपि से दसवीं सदी में हुआ था। कब हुआ था? दसवीं सदी में हुआ था। आधुनिक काल में शारदा लिपि से अन्य लिपियों का विकास माना जाता है। जैसे क्या लिखा हुआ है? टाकरी। क्या लिखा हुआ है? टाकरी। उसके बाद क्या है? डोगरी। क्या लिखा है? ऐसे नहीं होता है डोगरी, क्या होता है? डोगरी भाषा। अब ये ना पढ़ रहे डोगरी, ऐसे अब ये ना पढ़े थे बाबू जब भाषा पढ़ा रहे थे। मैथिली, संथाली, डोगरी था ना, मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो को 22 दिसंबर 2003 को बानवेवां संशोधन को राजभाषा का दर्जा दिया गया। कोई दिक्कत नहीं।
टाकरी, चमेली, मंडयाली, जौनसारी, कोची, कुल्लोई, कसटवारी, लंडा, ठीक है, इतना है। लंडा मतलब जानते हैं, लंडा और टाकरी जो है ना पंजाब क्षेत्र में चला जाता है। लंडा का मतलब होता है बिना पूंछ का लंडा, हम लोग बोलते हैं ना बंडा, जिसका जनी नहीं रहती उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बंडा। और जिसका मूछ नहीं रहता उसको क्या बोलते हैं, लंडा। याद रखिएगा, पंजाब में जिसका मूछ नहीं रहेगा उसको लंडा बोलेगा, ठीक है, उसी को बोला जाता है, याद रखिएगा। तो कहने का मतलब अगर लिखावट होगा तो पूंछ टाइप का कुछ ना बनता हो, उस वो लिपि को लंडा लिपि कहा गया। और टाकरी लिपि है, कोई दिक्कत समझ में आया? डंडा कि डंडा उठाना पड़ेगा रे बंडा लोग। दक्षिण भारत की लिपि है, दक्षिण भारत की कौन सी लिपि है बाबू? तो ध्यान दीजिएगा, पश्चिमी, मध्य प्रदेशी, तेलुगु, कन्नड़, ग्रंथ, कलिंग, तमिल, बट्टे लुत्तू। अब यहाँ पर रहा भाई कि बट्टे लुत्तू का होता है, सब तो याद हो जाएगा। बट्टे लुत्तू को कन्ना मार के निकल जाइएगा, आ जाएगा एग्जाम में। याद कीजिए क्या होता था ना, जो क्वेश्चन हम लोग पढ़ के नहीं जाते तो वही एग्जाम में दे देती थी मैडम लोग, देती थी ना। तो इसमें बदमाशी किसका हुआ? हमारा, मैडम लोग का नहीं। मैडम लोग तो दिमाग भाप लेते थे, बेटा इसको तो नहीं पढ़ेगा इसी को देंगे, और देती थी, याद आ रहा है ना। बट्टे लुत्तू जो है ये तमिल भाषा का लिपि, आप इसको समझ सकते हैं, थोड़ा थोड़ा तमिल क्षेत्र में होता है। इस लिपि का जो प्रयोग हुआ है, ये जो बट्टे लत्तू लिपि है, इसका प्रयोग जो किए थे वो पांड्य शासक लोग किए थे। कौन लोग किए थे?
पांड्य
पांड्य, चेर, चोल, याद आ रहा है ना? पांड्य शासन आपको पढ़ाया हुआ है, क्वेश्चन आते रहता है उससे। सातवाहन पढ़ाए हुए ना, आते रहता है। तो ध्यान दीजिएगा, बट्टे लुत्तू का जो प्रयोग किए वो कौन लोग थे? वो लोग पांड्य लोग थे, पांड्य शासक थे, तमिल है। खरोष्टी लिपि, यह विदेशी लिपि थी। कौन सी लिपि थी खरोष्टी? विदेशी लिपि थी, जो उर्दू की तरह दाएं से बाएं, उर्दू इधर से चलता है रे भैया, इधर से चलता है, अली बे ते से बोलते थे ना, हाँ, अली बे ते से जो होता है, फिर आगे हम लोग नहीं जाते तो बोलते तो मुर्गी चरा रहे थे, तो वो लोग बोला कख ग गांगा पहाड़ में धूंगा, बदला नहीं समझे, तो हिने बोलबे तो तोरो बटे देवत ही एगो, वो चीज था, मजाक कर रहे। खरोष्टी लिपि उर्दू की तरह दाएं से बाएं लिखी जाती थी। इसका विकास सामी अरमाइक लिपि से माना जाता है। इसका विकास किस लिपि से माना जाता है? अरमाइक लिपि से माना जाता है। यह वैज्ञानिक लिपि नहीं थी, यह वैज्ञानिक लिपि नहीं थी। हमारा क ख ग घ घ जो अंगा है, ये क्या है हमारा वैज्ञानिक लिपि का है? तो जब बोलिएगा क तो होगा कंठ, ख क ख ग घ अंगा, कंठ से निकला वैज्ञानिक लिपि। च च ज ज ई आ तालु से निकला, मूर्धा से देखिएगा तो ट ठ ड ढ अ न दंत से निकलेगा, त थ द ध न ओठ से निकलेगा, प फ ब भ म, जो दंडी का कहानी सुनाए थे आपको, दस कुमार चरितम का कहानी सुनाए थे नागपुरी वर्ण में, सुनाए थे ना। जब वर्ण आएगा तो फिर अच्छा से अबरी कहानी सुनाएंगे आपको, उसमें क्या क्या शब्द आता है दस कुमार चरित में, सब बताएंगे आपको।
देवनागरी लिपि का नामकरण, देवनागरी लिपि जो है उसका नामकरण कैसे हो रहा है? देवनागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ। किससे हुआ? ब्राह्मी लिपि से हुआ। देवनागरी लिपि के नामकरण को लेकर विभिन्न मत प्रचलित है। कुछ विद्वानों के अनुसार ललित विस्तार, भगवान बुद्ध के लीलाओं का वर्णन है। भगवान बुद्ध के लीलाओं का वर्णन किस ग्रंथ में है? ललित विस्तार में है। भगवान महावीर स्वामी का जीवन किसमें लिखा हुआ है? तो महावीर चरितम में लिखा हुआ है। ध्यान दीजिएगा भाइयों बहनों मित्रों, समझे भैया, इधर मैया सुन रहा है ना मेरा बात को, ध्यान दीजिएगा। साठ सत्तर को बैठने से नहीं होता है, भीड़ के बीच में रिजल्ट निकालने से होता है। बैठ गए हैं, मजा नहीं है, रिजल्ट निकाल के आइए। अब और हमारा टीचर डे होगा, आप जब सचिवालय का सर्टिफिकेट हमको ला के दीजिएगा, जो चुनरी आपको उड़ाएंगे हेमंत सोरेन हरियर रंग का, वो पट्टा मेरा गला में चाहिए हमको, वो आप हमको आके पहना दीजिए, वो टीचर डे का गिफ्ट है। और उसके बाद पाँच डिसमिल जमीन रांची में कोई कोना में चलेगा हमको, वो भी रहेगा, वो है उसमें जोड़ल है पाँच साल के दो साल के अंदर में। हाँ, फीस नहीं दीजिएगा जी, बिहान से शाम तक पाँच सौ रुपया महीना पढ़ रहे हैं तो नहीं दीजिएगा, इतना देना पड़ेगा, जबरदस्ती है। अच्छा कोई बात नहीं, जबरदस्ती नहीं है, आपकी इच्छा, आपको मन करेगा तो गुरु को दान कर दीजिएगा। गुरु थोड़ा ग से गुरु भी होता है और ग से गरु भी होता है और ग से गरीब भी होता है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। हाँ, वो देखो आधा कोई तो मुंह को पहले टटक रहा, हम देवत ही के थोड़ा पहले से हम देवत ही के काल देबै। अच्छा नहीं देना, कोई बात नहीं, पढ़ो, कोई बात नहीं, भगवान का दिया हुआ सब कुछ है। नाना पाटेकर वाला ये है वो है, दिस है डैट है, बस एगो उसका गोड़ नहीं रहता तो कुदवा देता है उसको। <laughs> कुछ विद्वानों का मानना है इसका प्रयोग नगरों में होता था। कहाँ होता था? नगर। जैसे जब नागपुरी पढ़े तो आपको हम सदान के बारे में बताए थे, पहले बताए थे, उस समय था ही चैप्टर में सदान। सदान मतलब जनरल। और ये सदान शब्द कैसे निकला? तो कोई बोला कि जो सदर क्षेत्र में रहते हैं इसीलिए ये लोग सदान है। सदर मतलब शहर। कोई बोला ये लोग सदम में चढ़ते हैं, सदम मतलब होता है घोड़ा, इसीलिए सदम से क्या निकला? सदान। तो सब अपना अपना व्याख्या दिया। तो कोई बोल रहा है जरूर नगर का भाषा होगा, इसीलिए इसको क्या कहा गया? नागरी। कुछ विद्वानों के अनुसार तांत्रिक चिन्ह, तांत्रिक चिन्ह देवनागर से समानता के कारण पह-, पहले देवनागरी और बाद में इसे नागरी कहा गया। तांत्रिक चिन्ह देवनागर से क्या बोल रहा है? तांत्रिक चिन्ह देवनागर से इसका समानता होने के कारण इसको पहले देवनागरी और बाद में इसको नागरी कहा गया। काशी को देवनगर कहा जाता था, नहीं समझे? देवताओं की नगरी काशी। भगवान शिव का त्रिशूल कहाँ गड़ल है? काशी में। कहाँ गड़ल है? काशी में। भगवान शिव बोले पूरा धरती का नाभि, भगवान शिव वहीं मिलते हैं। मणिकर्णिका घाट वही था जहां शंकर भगवान बैठे थे। विष्णु जी आए, बोले विष्णु जी कि आज आपका हम पूजा करेंगे एक हजार फूल से। बाबा भोलेनाथ बोले कीजिए पूजा। जब करने लगे शिवलिंग के रूप में तो शंकर भगवान एगो फूल को गायब कर दिए, जा गायब हो गया। अब नौ सौ निन्यानवे एगो फूले नहीं मिल रहा है। विष्णु जी क्या किए, अपना आंख हुड़ने वाले थे चाकू से और निकालने वाले थे। क्यों? तो विष्णु जी का आंख को कमल नयन कहा जाता है। वही काशी। तो भगवान आए, बोले, प्रकट हुए, हे विष्णु जी आप उदास मत होइए, आप परेशान नहीं होइए, आपका फूल चोरी हम ही किए थे, लीजिए आपका फूल, आंख मत फोड़िए, आपसे हम बहुत प्रसन्न हुए, बोलिए क्या चाहिए? तो बोले हमको आपको जो इच्छा है वो दे दीजिए। बोले लीजिए इस सुदर्शन चक्र जिसको हम विश्वकर्मा से बनवाए थे, इस सुदर्शन चक्र को लीजिए और इसका उपयोग कीजिए संहार करने में। और भगवान विष्णु उसको धारण किए, जो बाद में किसको दिए, बाद में चलते चलते मिला परशुराम को, भगवान परशुराम को। और भगवान परशुराम फिर किसको दिए, कृष्ण भगवान को दे दिए, जिसको लेके वो घूमते रहते थे, बोलते उड़ाइए तो वो गए। शिशुपाल का वध देखे होंगे, वही काशी। यही काशी है जहां से मोदी जी चुनाव लड़ते हैं। का मोदी जी चुनाव लड़ते हैं। यही काशी है जहां शंकर भगवान को भी आशीर्वाद दिया जाता है, जावा खुश रहा। नहीं समझे, सब जगह पूजा होता है। वहां का जो बूढ़ा बुजुर्ग आएगा ना, भोलानाथ को पूजा कर लेगा, बोले यार बाबा सब ठीक है ना, जाइए खुश रहे बिंदास रहे, थोड़ा सा पानी छिड़क के चल देगा। भगवाने को बोलता है खुश रहिए, समझ जाइए वो है काशी। <laughs> आप लोग बोलते भगवान हमको आशीर्वाद दिए, भगवान को बोलता खुश रहा, जा जिया खाओ पेट भरा, परिवार वार से सुखी रहा, ऐसे बोलेगा वहां आदमी। वही है काशी। चलिए आगे आइए। कुछ विद्वानों के अनुसार तांत्रिक चिन्ह काशी को देवनगर कहा जाता है, वहां प्रचलित होने के कारण देवनागरी कहलाई। पंडित किशोरीदास वाजपेयी के अनुसार देश की राष्ट्रभाषा किसी समय जो प्राकृत थी उसका नाम नागर था। वह नागर भाषा या नागरी भाषा जिस लिपि में लिखी जाती थी उसे भी लोग नागरी कहने लगे। कोई दिक्कत? समझ गए? समझ में आया? कोई कष्ट? चलिए आगे। नागरी के चार भेद है। कई गो भेद? चार गो। अर्धनागरी, पूर्वी नागरी, नंदी नागरी, नागरी। नंदी नागरी किधर होगा, साउथ में कि उत्तर में? आपको याद करवा दिए ना, नंदी महाराज साउथ, बहुत पूजा होता है, बहुत पूजा होता है। जितना शंकर भगवान का साउथ में पूजा नहीं होता उससे ज्यादा बता रहे हैं नंदी जी का, और उनका पूजा होता है। क्या नाम है उनका, जो बड़का बेटा कार्तिकेय, हाँ, उनका पूजा बहुत जोर शोर से होता है, उनका बहुत जोर शोर से होता है, मोर होता है उनका सवारी, मुरुगन का के वो लोग पूजा करते हैं। देखिएगा साउथ में अगर कोई पिक्चर है और भगवान के हाथ में अस्त्र शस्त्र है, मोछ है, तो समझ जाइए मुरुगन है। काहे? जब कार्तिक जी का जन्म हुआ ना, तो एक और लड़की थी जो कृष्ण भगवान शिव को रिझाने में लगी हुई थी, मीनाक्षी माता। कौन? मीनाक्षी मंदिर का नाम सुने? वो रिझाने में लगी हुई थी, तो शिव भगवान शादी कर लिए। अब मीनाक्षी माता बोले बाबा मेरे साथ तो गेजा कर दिए आप, हम भी लाइने में थे, पार्वती से ब्याह कर लिए आप, हमसे भी कीजिए। तो बोले कि देखो शादी तो नहीं कर पाएंगे, काहे कि हम एक वाला है, दूगो वाला हम नहीं है, एक वाला है, तो का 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 करे, तो हम कैसे जिए? तो बोले कि ये देखो मेरा बड़का बेटा तुमको भेज दे रहे, तुम ही इसको पालो पोसो। वही पालती हैं मुरुगन को, कार्तिकेय को। उनका एक नाम कुमार है, इसलिए जितना नाम मिलेगा सब नाम में आपको क्या मिलेगा, कुमार टाइटल मिलेगा। और लड़की का नाम में कुमारी मिलेगा, क्योंकि उनका नाम है कुमार।
और वही मीनाक्षी देवी उनको पालती हैं, इसीलिए साउथ में उनका खूब पूजा होगा। जय मुरुगन लिखा रहेगा, कुछ लिखा हुआ रहता है, अब एड़ेंग बेड़ेंग कुछ रहता है तो नहीं जानेंगे, लेकिन मुरुगन, उन्हीं को केरला में अयप्पा कहा जाता है, जिसपे विवाद हुआ था। सबरीमाला मंदिर अयप्पा उन्हीं को कहा जाता है, जो अभी देखे होंगे आर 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 सुपरहिट हुआ तो वो लोग तैंतालीस दिन का वहां पर होता है, तैंतालीस दिन तक चप्पल नहीं पहना, काला कपड़ा पहना, दोनों हीरो काला कपड़ा में था। कहाँ कहाँ गया, ऐसे ही गया नंगे, ऑस्कर भी लेने गया तो नंगे काले कपड़ा में। अजय देवगन भी वहां से दीक्षा लेते, बहुत सारे लोग जाते हैं वहां दीक्षा लेने। काला कपड़ा में रहना, पूरा ब्रह्मचर्य का पालन करना है, अब पूरा शुद्धतम रहिएगा तभी प्रवेश कर पाइएगा। तो उसी में एकदम हल्ला हुआ कि नहीं लेडीज लोग भी जाएगी, तो कुछ कारण था कि लेडीज लोग को एंट्री नहीं दे रहा, तो वो अलग मुद्दा है, अलग मुद्दा है, उसके लिए अलग जगह भिड़ा जाएगा। इधर आइए, इधर है, यह पश्चिम भारत में अर्धनागरी, इसके बारे में बताया जा रहा है, यह पश्चिम भारत में प्रचलित थी। इसी से लंडा, लंडा मतलब क्या बताएं बाबू, जिसका बिना, जिसका मूछ ना हो, बिना मूछ का। बांडा मतलब जेकर जनी नहीं हो के बांडा, हम लोग बोलते हैं नागपुरी में, है ना, इसको भी मिट किया जाए रोनार। उसके बाद गुरुमुखी, उसके बाद क्या लिखा हुआ बाबू, टक्की, टक्की नहीं होता है, हम बताया था ना आपका बुक हम सुधारने आए, उसको हम लोग बोलते हैं टाकरी, क्या बोलते हैं, टाकरी। ये सरदारी लैंग्वेज में आता है, मतलब सिख के तरफ आता है। और इस लिपि का क्या हुआ, विकास हुआ। उसके बाद है भैया भाइयों बहनों पूर्वी नागरी क्या है, एक मिनट थोड़ा सा स्क्रीन को नीचे कर दे रहे हैं तो जूम तुम करेंगे तो गायब हो जाएगा, एक मिनट। उसके बाद क्या है भैया, उसके बाद दिया हुआ है आपको क्या, पूर्वी नागरी या पूर्वी भारत में प्रचलित थी। नागरी के, नागरी के इस भेद से बंगला, उड़िया, कैथी लिपियों का जन्म हुआ है। पूर्वी नागरी से किसका किसका जन्म हुआ है, बंगला का, उड़िया का, कैथी का, इसका जन्म हुआ है। फिर नंदी नागरी देखिए कहाँ था प्रचलित, दक्षिण में। कहाँ था, दक्षिण में। फायदा हुआ ना मेरा ट्रिक। वहां जाइएगा ना तो एक कहानी आपको बताते हैं। एक किसान थे, नाम भूल गए। वो किसान जो थे भगवान की पूजा में बहुत लीन रहते, तो, तो ऐसा नहीं था फूल चंदन अक्षत लेके, शिव भगवान का बहुत बड़ा पुजारी था, किसान था। सुन लीजिए कहानी, भक्त की पराकाष्ठा देखिए आप। वो दिन भर हल भी चलाते, जमींदार के यहाँ वर्क करते थे, और दिन भर वो भगवान शिव का ओम नमः शिवाय, चाहे अपना भाषा में जो भी मंत्र को जाप करे वो जाप करते थे। एक दिन उनका बहुत पैसा जमा हो गया जमींदार के पास, तो बोले जमींदार साहब मेरा पैसा दीजिए, हमको भगवान का दर्शन करने जाना है। तो बोले कि ऐसा है दर्शन करने जा रहे हो, किसका दर्शन करेगा? तो भगवान का। तो बोले कि ठीक है जाओ। तब वो गए, पैसा दे दिए, चले गए। अब मंदिर तो हम थोड़ा सा भूल गए कहानी बताने के दौरान, अचानक मुंह में आया था। अब वो गेट के पास जब गए ना तो बोला कि गंदा मैला कुचला किसान आदमी कैसा कपड़ा पहनेगा, गंदा मैला कुचला। वहां पर पहुंचे तो जो लोग थे बोले एंट्री नहीं है, नहीं घुसेगा तुम, बाहर जाओ बाहर जाओ, तुम कौन ना कौन जात का। पहले जाति पाति होता था, अब धीरे धीरे खत्म हुआ है वो सब चीज, एकदम घुसने ना दे। तब वो क्या बोले ना, हे भगवान शिव आप तो हमको दिख नहीं रहे, नंदी महाराज आपको घेर दिए हैं। भगवान शिव का गेटे में रहते हैं ना। अब बड़ा सा नंदी महाराज थे, यूट्यूब में सर्च कीजिएगा, नेट में सर्च कीजिएगा, मिल जाएगा वो मंदिर का नाम, जो कहानी बताए ना उसके अनुसार।
गए और बोले हे भगवान, सो देखिए ना हमको तो दर्शन नहीं दे रहे हैं, दिखिए नहीं रहे हैं आप, और नंदी जी तो विशाल बना दिया है, कोई और नहीं दिख रहे हैं, क्या उपाय है भगवान? तो कोई उपाय नहीं, नंदी जी अपने आप घसक गए। एकमात्र मंदिर जहां पर शिवलिंग है और नंदी बाएं हैं, घसकल है, नहीं समझे? नंदी जी हमेशा सीधा रहते हैं, वहां पर नंदी घसक गए। एक आज्ञा पे ईश्वर बोले घसक, मेरा भक्त आया है पीछे, बाहर भक्त राज है। नंदी जी उधर घसक के चल गए। नेट पे सर्च कीजिएगा, ये होता है भगवान का दया और भगवान का माया। अगर आप सच्चे दिल से चाह गए तो कोई चीज का जरूरत आपको नहीं है, बस सब समस्या का हल एक लोटा जल। कोई तंत्र फंतर मंत्र का जरूरत नहीं, भगवान को याद कीजिए दिल से। आप नेट पे सर्च कीजिएगा, मिलेगा ये सब चीज। भयंकर भयंकर कांड होले है दुनिया में, समझे यार। आप लोग बोलते हैं भगवान नहीं है, भगवान है बाबू। तो नंदी नागरी से फिर एगो कहानी आपको सुना दी नंदी जी का। नागरी, इसका प्रचलन उत्तर बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश एवं राजस्थान में रहा। इसी रूप से हिंदी तथा उसकी उपभाषाएं निकली। मराठी, नेपाली का भी विकास इसी से हुआ। देखिए नेपाली जो थे ना, हमारे लोग ही हैं, हिंदू लोग ही हैं, वहाँ जो रहते हैं उरांव लोग भी रहते हैं। नागपुरी में जो वहाँ पत्रिका निकलता है, नागपुरी भाषा का पत्रिका जो नेपाल में निकलता है, उसका क्या नाम है? एग्जाम आ चुका है, याद रखिएगा, बिहान। क्या नाम है उसका? नेपाल में नागपुरी का कौन सा पत्रिका निकलता है तो उसका नाम है बिहान, नागपुरी में निकलता है। समझिए, वहाँ के लोग यहाँ मिलेंगे आपको, वहाँ जाइएगा ना तो मिलेंगे, उरांव भी मिलेंगे। अभी जब मुड़मा मेला हुआ था तो उरांव लोग आया था वहाँ से, उरांव लोग आए थे वहाँ से, समझ लीजिए। बहुत सारे लोग हैं, इधर उधर फैल गए, चले गए। तो बाद के समय में ना नेपाल तो बोलिए रहा था कि हम तो आपका देश में शामिल होना चाहते हैं, देश भाषा सब कुछ तो एक ही है, आ जाइए, रहना चाहते हैं। तो नेहरू मना कर दिए शायद, नेहरू बोले कि नहीं नहीं तुम अपना रहो, हम अपना रहेंगे। नेपाल को मना कर दिए शायद, देख लीजिएगा, जो सुने तो वही बताएं आपको। हम नेहरू के विरोधी नहीं हैं, ऐसा मत सोचिएगा हम मोदी जी हैं, ऐसा नहीं है। हम मोदी जी नहीं, हम शिव जी हैं। हाँ, देवनागरी लिपि का प्रयोग सबसे पहले सबसे पहले सातवीं आठवीं शताब्दी में जयभट्ट ने किया था। किसने किया था? जयभट्ट। भैया एगो टाइटल आपको बता रहे हैं, भट्ट टाइटल गुजरात का होगा। बहुत रेयर केस होता है कि कश्मीर चला जाता है, ट्रिक बता रहे हैं आपको, यानी कि कहाँ के राजा होंगे ये? गुजरात के। और ये कब हुआ था? चौथी, ये जो है आपको सातवीं आठवीं देवनागरी का सबसे पहला प्रयोग हुआ था। लेकिन जयभट्ट जो थे वो सातवीं शताब्दी में नहीं थे, वो आपको चौथी शताब्दी में थे, जहां तक हम इनके बारे में पढ़े हैं। एक बार थोड़ा सा क्रॉस चेक कर लीजिएगा, बिना चेक किया हुआ बात है ये, लेकिन जहां तक हम जयभट्ट के बारे में जानते हैं ये चौथी सदी में थे, ठीक है, देख लीजिएगा। आठवीं शताब्दी में राष्ट्रकूट राजाओं द्वारा, तो भैया यहाँ पर ऊपर में कुछ अजीब चीज नहीं लिखा हुआ है, बात समझिए। देवनागरी का सबसे पहले प्रयोग सातवीं अठारहवीं शताब्दी में जयभट्ट के एक शिलालेख में हो सके। जो जयभट्ट को हम बोल रहे हैं चौथी के होंगे, और जो देवनागरी का प्रयोग किए हों सातवीं के होंगे, लेकिन जयभट्ट को हम देवनागरी लिपि के लिए ही पढ़े हुए हैं, गुजरात के हैं या नहीं लिखा हुआ गुजरात, जानते हैं इनके बारे में, हम रटे हुए हैं तो कैसे हम बोले।
आठवीं शताब्दी में राष्ट्रकूट राजाओं द्वारा इसका प्रयोग हुआ। राष्ट्रकूट राजा याद आ रहा है ना? राष्ट्रकूट राजा दंती दुर्ग याद आ रहा है ना? दंती दुर्ग इसका संस्थापक था। नौवीं शताब्दी में इसका प्रयोग बड़ौदा के ध्रुव राज द्वारा किया गया। बड़ौदा कहाँ है? गुजरात में बड़ोदरा आज के डेट में नाम है। उत्तर भारत में सातवीं शताब्दी में हर्षवर्धन के शासनकाल में इसका प्रयोग हुआ। हर्षवर्धन का कहानी बताएं, हर्षवर्धन और मौर्य काल, हर्षवर्धन और झारखंड, वीडियो जाके उठा के देख लीजिए। आपका हर्षवर्धन के साथ पूरा झारखंड क्लियर कर दिए हैं हम वहां पर। प्रभाकर वर्धन का भी बात आया था, आया था ना, जो असम का राजा था प्रभाकर वर्धन ने, भास्कर वर्मन, क्या नाम था? प्रभाकर वर्धन तो इसका बड़का भाई था जी। उत्तर एवं दक्षिण भारत में सातवीं शताब्दी में इसका प्रयोग एक साथ हुआ। दसवीं शताब्दी में देवनागरी का प्रयोग पंजाब से बंगाल, नेपाल से केरल तथा श्रीलंका में हुआ। एक बात बता दे रहे हैं, हमारा जो ऐप है उसका लिंक नीचे है, वो डिस्क्रिप्शन में, वहाँ ऐप का लिंक है, सचिवालय के नागपुरी का लिंक है, प्राथमिक टीचर का जो नागपुरी होगा उसका लिंक है, उत्पाद विभाग का जो नागपुरी होगा उसका लिंक है, नागपुरी व्याकरण का, नागपुरी व्याकरण का तो उसी में है, सचिवालय में ही चला जाएगा, नागपुरी व्याकरण तो उसी में मिलेगा, नागपुरी में ही मिलेगा। झारखंड GS का भी लिंक है और हिंदी व्याकरण का भी लिंक लॉन्च हो चुका है, जाइए नीचे और देख लीजिए, आनंद हो जाइएगा, आनंद। पढ़ने का तरीका आप देख लीजिए, यही है मेरा, और पढ़ाने का तरीका यही है मेरा, समझ लीजिए यही तरीका है मेरा। अगर आपको समझ नहीं आए तो जो बोलिएगा सो। क्राउन पब्लिकेशन कर किताब हो रही, जो लोग बोल रहे थे ना, अपने आप को तेज समझ रहे थे कि सर हम पकड़ लिए आपको, कहाँ से लिखवाए, कहाँ से पढ़ा रहे हैं, क्राउन पब्लिकेशन। लेकिन देखिए जो लिखा हुआ है वो भर नहीं होता है, उसको पढ़ाना भी होता है। जो चीज लिखा हुआ है उसके अलग बता रहे हैं कि नहीं आपको, हम बता रहे हैं ना जी। हाँ, ये होता है पढ़ाना, रीडिंग नहीं मार रहे हैं तुमको, हम पढ़ा रहे हैं। कोलकाता हाई कोर्ट के जस्टिस, कोलकाता हाई कोर्ट में जो जस्टिस थे, है ना, शारदा चरण मित्र ने सर्वप्रथम देवनागरी लिपि को राष्ट्र लिपि के रूप में अपनाने को कहा था। कौन थे, क्या नाम था उनका? शारदा चरण मित्र। और कश्मीर का लिपि क्या था? शारदा लिपि। मां सरस्वती का एक नाम क्या है? शारदा। मां शारदे तू कहाँ वीणा बजा रहे हैं, है ना। और हम लोग डीजे बजाते हैं। सरस्वती पूजा में कौन गाना बजाना अनिवार्य है? कौन गाना जल्दी बताइए। सात समुंदर में तेरे पीछे पीछे आ गई, हम बचपन से लेकर आज तक सुनते आए हैं उसको, आज तक बजता है। वो गाना नहीं बजेगा तो सरस्वती पूजा अमान्य है वहाँ पे, वो मान्यता प्राप्त होता है जब वो गाना बजता है, सर्टिफिकेट दिया जाता है उसको। अरे वो गाना अंगूरी अंगूरी तब। और एक बात है, माँ सरस्वती का पूजा तो करते हैं हम लोग, पढ़ते हैं, हम ही लोग नहीं करते हैं, हम लोग घर में गोड़ लग लेते हैं। और जो लोग के दारू हाड़ी शराब में डूबा रहता है ना, देखिएगा वही लोग को अक्सर, हम ही नहीं बोल रहे हैं, हिंदू धर्म के खिलाफ नहीं बोल रहे हैं, हम खुद हिंदू हैं और मंदिर में ही मेरा जीवनचर्या गुजरता है लगभग, है ना। अभी तो बड़ी माँ चली गई इसलिए नहीं जा पा रहे हैं, नहीं तो हम भगवान के दरबार में ही अपना समय व्यतीत करते हैं अधिकतर समय, और हम व्यतीत करना भी चाहते हैं उनके शरण में, उनके नज़र में, उनके पाँव के तले, ताकि कोई दोष कोष कुछ भी हो, कष्ट हो, मिट जाए।
देखते हैं कि जो लोग शराब पीता है ना, वही लोग बोलता है, अबे कहिया छपुआ अभी बे पंपलेट, कल से सरस्वती पूजा शुरू होने वाला, दो सप्ताह बाकी हो। और उन लोग को पढ़ने लिखने से कोई मतलब नहीं, जो पढ़ने वाला लड़का होता है गोड़ लग के निकल जाता है। और बाकी लोग को दारू पीना है, डीजे बजाना है, किताब दस को तुलन के रख दे, किताब वहाँ रख दीजिएगा तो क्या होगा, कुछ होगा? माता सरस्वती आशीर्वाद देंगी क्या? अगर वैसा रहता तो हम अपना पूरा ऑफिस का लाइब्रेरी हुआ पहुंचा दे, हम माँ सरस्वती का गोड़े जगह रख दे। अब बोले आप सब खोपड़ी में घुस जाओ। नहीं भैया, किताब कलम को आपको चलाना होगा, किताब कलम आपको चलाना होगा, मेहनत आपको करना होगा। सुबह साढ़े छः बजे से शाम का साढ़े छः बजे होने जा रहा है, पाँच बज के पार हो गया होगा अभी तो,
छः
छः छः दस हो गया है। ऐसे पढ़ना होगा तब निकलेगा सचिवालय, नहीं तो आप निकलिएगा शौचालय से। समझ में आया? हाँ, सचिवालय नहीं तो शौचालय, याद रखिए। ये जो कोलकाता हाई कोर्ट है ना, इससे बहुत क्वेश्चन आता है कि भारत का सबसे पुराना हाई कोर्ट कौन है? कोलकाता हाई कोर्ट। कौन है? कोलकाता हाई कोर्ट। कब बना था? तो भाइयों बहनों मित्रों, दो जुलाई अठारह सौ तिरसठ। कब बना था? अठारह सौ तिरसठ। याद होगा, ठीक सौ साल बाद उन्नीस सौ तिरसठ को क्या हुआ था? तो मोर को राष्ट्रीय पक्षी का दर्जा दिया गया था। यही धोलो। किस राज्य की स्थापना हुई थी अठारह सौ तिरसठ में? कमेंट एरिया में भर के आइए तब जाने हम। गुमला का राज्य है गुमला। अरे घोंघिए रह जाएगी जिंदगी भर। हट बुड़बक लोग, नाम डुबा मेरा, याद रखिएगा, है ना। तो कोलकाता हाई कोर्ट और कोलकाता हाई कोर्ट का स्थापना बताएं। और जो कोलकाता हाई कोर्ट है ना, वो किसका किसका क्षेत्र है? अंडमान निकोबार का भी फैसला ही होता है। जैसे केरल का जो हाई कोर्ट है एर्नाकुलम में, एर्नाकुलम में केरल का हाई कोर्ट, लेकिन वहां फैसला लक्षद्वीप का भी होता है। कांड होगा लक्षद्वीप में, वहीं आना होगा। यहाँ जाइएगा अंडमान निकोबार में, वहां के लोग वहीं फैसला करवाने आते हैं। और आज के डेट में पूरे भारत में कितने हाई कोर्ट हैं भैया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जीएस का, पच्चीस गो। कै गो हाई कोर्ट है? पच्चीस गो। आपको कमेंट एरिया में भरना है। झारखंड का जो हाई कोर्ट है कितना नंबर का है, आपको भरना है कितना नंबर का है। जोर से मत बोलो रे बंगाली लोग, बंगाली तेज होता है, हम जानते हैं, ज्यादा नहीं बोलना है, धीरे बोलिए। आगे है देवनागरी लिपि का विकास। देवनागरी लिपि का विकास इस क्रम में हुआ है। ब्राह्मी लिपि, बोले ना, सबसे पहले क्या आएगा? ब्राह्मी लिपि, उसके बाद गुरु गुप्त लिपि, फिर क्या आया? कुटिल लिपि, फिर कौन आया? प्राचीन लिपि, उसके बाद देवनागरी। दिख रहे हैं, आज क्लियर हो गया पूरा। और फिर से अच्छा बार, पहले भी पढ़ाए थे, आज और क्लियर हुआ ना। हाँ चलिए, ऐसे ही पढ़ेंगे हम लोग रोज दिन। देखते हैं व्याकरण कितना रुलाता है। हम लोग को रुला पाएगा कभी? नहीं रुला पाएगा, हम लोग अपने बदमाश हैं। हम्म If you're bad I am your dad, सुने है ना, अगर आप बैड है तो हम तुम्हारे डैड हैं, समझ लीजिए। आप लिखिएगा कुछ भी, हम लोग पढ़ के निकल जाएंगे। भारत में कुल 22 लिपियों का प्रचलन है जो इस प्रकार है। ब्राह्मी, और कै गो भाषा को लिया हुआ है दर्जा में, 22 गो को। खारोष्ठी, गुप्त, कुटिल, देवनागरी, शारदा, बांग्ला, तेलुगु, कन्नड़, ग्रंथ, कलिंग, तमिल, बट्टेलुतु, मलयालम, गुरुमुखी, गुजराती, मैथिली, मोडी, कैथी, महाजनी, उर्दू, रोमन। क्लियर? तो 22 गो लिपि, 22 गो भाषा। हड़बड़ाइए मतलब तो खत्म है, क्या हड़बड़ा रहे, घर न जाना है। भाषा क्या है? भाषा में है संस्कृत, पाली, प्राकृत। क्या है देखिए, संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, उड़िया, उड़िया नहीं, सॉरी सॉरी, उड़िया तरफ नहीं जाना है। संस्कृत, पाली, प्राकृत, कोंकणी, हिंदी, मराठी। लिपि क्या होगा?
देवनागरी।
क्वेश्चन ऐसे आता है। मराठी का क्या लिपि मिला था आपको? देवनागरी। हिंदी का वही है, पाली का भी वही है। जिस भाषा में भगवान बुद्ध दिए वो भी देवनागरी लिपि, जिसमें महावीर स्वामी दिए प्राकृत में वो भी देवनागरी लिपि, जिसमें हमारे पूर्वज पढ़ते थे संस्कृत उसमें भी देवनागरी लिपि, अवभ्रंश जिसको अवहट्ट भी कहा जाता है वो भी देवनागरी लिपि। गोवा का जो तट होता है, जैसे भारत देश है ना, हम तो उतना नहीं अच्छा फिगर बनाते हैं लेकिन समथिंग बना सकते हैं। ये भारत देश है, अरे एक नंबर बना है रे, एकदम बत्तीस लाख तैंतीस करोड़ वाला, ठीक है। तो ये यहाँ से जो तट है गोवा तक को, इसको बोलते हैं कोंकण तट। क्या बोलते हैं? कोंकण तट। याद रखिएगा, इसमें जो रेल निकलता है, रेल जो चलता है उसको कोंकण रेल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कोंकण। तो याद रखिएगा, गोवा की भाषा भी कोंकणी है, है ना कोंकणी? हाँ, गोवा जो है पणजी उसकी राजधानी है, है ना राजधानी। तो ध्यान रखिएगा, तो गोवा का जो भाषा कोंकणी है वो भी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। उड़िया जो लिखी जाती है उड़िया में, उड़िया है ना। तमिल जो लिखा जाता है तमिल में, तमिल का हीरो जानते हैं ना, अन्ना मड़े बोलता है ना वही वाला, हाँ बड़ा बड़ा पुष्पा टू आ रहा है ना। फिर आया तेलुगु स्टार, हट्टा कौन है रे तू, पहला डायलॉग देखे पिक्चर का, हीरो का एंट्री, लुंगी को मोड़ा दौली को प्रेगा, कौन है रे तू बोलेगा, पहला डायलॉग हीरो से भिड़ंत का। मलयालम रजनीकांत का देखे होंगे, मलयालम देखे कि नहीं? मुन्ना झुंड में तो सुअर आते हैं, शेर अकेला आता है, डायलॉग सुने हैं ना? हाँ, गुजराती तो देखबे कि मोदी जी को भाइयों बहनों मित्रों बोल के निकल जा रहे हैं ना, वही वाला। अब पंजाबी तो आप देखबे किए होंगे, बहुत सारा गाना भी आपको पता होगा पंजाबी का। साढ़े नार रहोगे तो ऐस करोगे ताना नाना नारे, सुने हैं ना? हाँ, उसके बाद क्या है, उर्दू, कश्मीरी और सिंधी, इसको अरबी फारसी में लिखते हैं। उसके बाद है बंगला, आमी जे तोमार छुन छुन छुन, तुमी जे हमार छुन छुन छुन, सुने हैं कि नहीं? गोटी बोलता था ना, वही वाला। कन्नड़, कन्नड़ का सुने हैं ना? जैसे कन्नड़ आपको बोलना है तो पान, पान गुमटी में जाइए, बोले टीना वाला डब्बा दीजिए, जर्दा वाला, उसमें दो गो रुगड़ी को डाल दो, करेगा ना, तो वही कन्नड़ है, समझ जाइए, ऐसा ही बोलता है वो।
उसके बाद असमिया, नाम सुनबे किए होंगे, एगो मुख्यमंत्री असम के जो बहुत फेमस है, सुने हैं ना। हम्म। उसके बाद कश्मीरी, कश्मीरी अरबी फारसी या फिर वो किस में आ जाता है बाबू, शारदा में। और नीचे आपको क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है, उसको आप सॉल्व कीजिएगा। आंसर सीट इसमें है, आपको कोई तरह का प्रॉब्लम होगा तो हमसे ज़रूर मिलिएगा, आपका हम ज़रूर मदद करेंगे। इसी के साथ वीडियो यहीं पर समाप्त हुआ। पीडीएफ मिल जाएगा, धन्यवाद। ऐप में मिलेगा, धन्यवाद। सब्सक्राइब कर लीजिएगा जी, लाइक भी कीजिएगा जी, शेयर भी कीजिएगा। ये बतवा सुनते हैं जाओ, ऐप में जाना, सब कोर्स लॉन्च है, उसको भी देख लेना, सबको बताना। हाँ, दोस्त को बताओ, भैया को बताओ, मैया को बताओ, गुइया को भी बताओ, सबको बताओ। ठीक है, धन्यवाद। नहीं रे, उतना नहीं।